Hello friends, this is S P Singh and welcome to Smarter EveryDay. प्यारे दोस्तों, बात करेंगे BEd 4th semester according to Kanpur University. Fourth semester में आपका जो फर्स्ट पेपर है उसकी MARATHON CLASS हो चुकी है और यह आपका सेकंड पेपर है भारत में शिक्षा के वर्तमान मुद्दे। ठीक है, इसकी आज ये MARATHON CLASS है। ठीक है, और इस क्लास में यह जो Question Bank आप देख पा रहे हैं ये 2024 का नया Question Bank है। इस पूरे Question Bank को हम इस क्लास में कवर करने वाले हैं, यानी कि पूरे Question Bank को हम इस क्लास में पढ़ेंगे। और जो भी विद्यार्थी क्लास में लास्ट तक बना रहता है डेफिनेटली बहुत कुछ सीखने वाला है और यहाँ से कई प्रश्न आपको एग्जाम में ज्यों के त्यों, मैं तो कहता हूँ 70 से 80% क्वेश्चंस आपको एग्जाम में देखने को मिल जाएंगे। तो आइए शुरू करते हैं। और जो फर्स्ट पेपर है उसकी जो क्लास है वो 2 घंटे 42 मिनट की क्लास अपलोड हो गई है, आप उसको देख सकते हैं अगर नहीं देखा है अभी तक तो। MARATHON CLASS है, पूरे Question Bank को उसमें हमने कवर कराया है। चलिए आइए शुरू करते हैं। ये भी क्लास 2 घंटे से, उम्मीद है कि 2 घंटे से ऊपर ये भी चली जाएगी। हम लोग आराम से पढ़ते हैं, कोई जल्दबाजी नहीं है, ठीक है, क्योंकि बहुत फास्ट हम अगर रीड, सिर्फ रीड कर जाएं और आपको समझना है तो वो भी बेहतर, वो भी ठीक नहीं है। आराम से, ताकि आप पकड़ पाएँ, लेकिन आपको कंसंट्रेट होना पड़ेगा, ठीक है। कंसंट्रेट रहेंगे तभी क्वेश्चन का आंसर पकड़ पाएंगे। प्राथमिक शिक्षा से अभिप्राय होता है प्रारंभिक शिक्षा, बुनियादी शिक्षा, आधारिक शिक्षा। ऑप्शन डी इसमें राइट हो जाएगा। प्राथमिक शिक्षा के आधारभूत कौशल थ्री आर एस में कौन शामिल नहीं है? थ्री आर एस का मतलब होता है, देखिए थ्री आर एस यानी कि तीन आर, एक तो होता है रीडिंग, दूसरा राइटिंग, तीसरा अर्थमेटिक से लिया जाता है। अर्थमेटिक का मतलब होता है सामान्य गणित, तो इसमें पूछ रहा है शाम-, शामिल नहीं है, सुनना इसमें शामिल नहीं है। परिभाषा है प्राथमिक शिक्षा क्रिया प्रधान है क्योंकि इसमें संपूर्ण ज्ञान का आधार अनुभव माना जाता है। किसने कहा ये जो बात है वो रायबर्न कहते हैं। राधा कृष्णन आयोग 1948-49 ने प्राथमिक शिक्षा के किन लक्ष्यों की पहचान की है? तो इन्होंने बालक के, बालक में मानवीय और रचनात्मक प्रतिभाओं का विकास हो, सामाजिक उत्तरदायित्व का भाव विकसित हो, बुनियादी कौशल, स्वतंत्रता और पहल विकसित करना, ये इन्होंने जो है कि इन लक्ष्यों की पहचान की है। प्राथमिक शिक्षा के उद्देश्यों में शामिल है तो उसमें चारित्रिक विकास, शारीरिक विकास, संप्रेषण कौशल, ये सभी इसमें शामिल हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, महात्मा गांधी ने बुनियादी शिक्षा की राष्ट्रीय शिक्षा योजना जो है वो 1937 में प्रस्तुत की थी। प्राथमिक शिक्षा की जो संरचना है उसमें एक तो निम्न प्राथमिक कक्षा 1 से 5 तक, उच्च प्राथमिक कक्षा 6 से 8 तक, ये दोनों ही शामिल हो जाते हैं, इसलिए ऑप्शन सी राइट हो जाएगा।
शैक्षिक संरचना ten plus two plus three की अगर बात करें तो ten plus two plus three को जो है कि इसमें पहले तो दस वर्षीय शिक्षा को फाइव थ्री टू में, यानी कि फाइव थ्री टू में डिवाइड कर दिया गया। फिर बाद के जो दो थे, फिर बाद का जो प्लस टू बचा, प्लस टू को दो वर्गों में विभाजित किया गया, सामान्य और व्यावसायिक। फिर लास्ट में जो तीन बचा, इसमें जो लास्ट में तीन बचा वो उस पर पहले के दो वर्ष जो थे उसमें छात्रों को उनके द्वारा चुने गए विषयों में विशेष ज्ञान कराया जाएगा और तीसरे वर्ष में उन्हें संपूर्ण शिक्षा दी जाएगी। ये सब कुछ इसमें शामिल था। तो कुल मिलाकर के यहाँ पे ये जो फाइव थ्री टू है ये इसी का एक पार्ट है, इसलिए ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न कहता है कि विद्यालय में शिक्षा की गुणवत्ता का सबसे महत्वपूर्ण कारक क्या, सूचक क्या है? देखिए, सबसे महत्वपूर्ण सूचक की अगर बात करें तो यहाँ पे ये जो गुणवत्तापूर्ण शिक्षा की बात कर रहा है, गुणवत्तापूर्ण शिक्षा, शिक्षा में गुणवत्ता का जो संबंध है वो शिक्षा के उद्देश्य से होता है कि आप किस उद्देश्य को लेकर के शिक्षा दे रहे हैं। ठीक, तो यहाँ पे विद्यालय की आधारभूत सुविधाएं, कक्षा कक्ष प्रणाली, पाठ्य पुस्तक एवं शिक्षण अधिगम सामग्री, ये तीनों ही ऑप्शन यहाँ पे गलत हैं। यदि यहाँ पे ऑप्शन आपका होता कि विद्यार्थियों का उपलब्धि स्तर, अगर डी में आपको ऑप्शन मिल जाता विद्यार्थियों का उपलब्धि स्तर, तो ये ऑप्शन राइट हो जाता, क्योंकि इसमें अभ्यर्थ जो विद्यार्थी होता है उसकी क्षमता को अधिकतम करने के लिए जो है कि गुणवत्तापूर्ण जो शिक्षा है उसको दी जाती है बालक को। तो कुल मिलाकर के इनमें से कोई नहीं जो ऑप्शन है वो राइट हो जाएगा। भारत में विद्यालयी शिक्षा को मोटे तौर पर कितने चरणों में वर्गीकृत किया जा सकता है? तो जो विद्यालयी शिक्षा है उसको मोटे तौर पर अगर हम बात करें तो चार वर्गों में इसको जो है डिवाइड किया जा सकता है। एनईपी 2020 के अनुसार जो शैक्षिक संरचना नया स्ट्रक्चर आया है वो फाइव थ्री थ्री फोर का है। निम्न प्राथमिक शिक्षा की आयु वर्ष जो है वो छः से दस वर्ष है। उच्च प्राथमिक की जो आयु वर्ष है, उच्च प्राथमिक की आयु वर्ष ग्यारह से बारह वर्ष मानी गई है। शिक्षा का मुख्य उद्देश्य क्या है? शिक्षा का मुख्य उद्देश्य है बालक के अंदर व्यक्तित्व का विकास हो। किसका विकास हो? व्यक्तित्व का विकास हो। दीर्घावधिक लक्ष्य संभाव्यता समझे जाते हैं स्थायी। प्राथमिक स्तर के लोग कौन सा पाठ्यक्रम लागू होता है? प्राथमिक स्तर के लिए सामान्य शैक्षणिक पाठ्यक्रम लागू होता है। देश में हंड्रेड परसेंट प्राथमिक शिक्षा हासिल करने वाला पहला भारतीय राज्य जो था वह केरल बना। कौन सा राज्य बना? केरल। प्राथमिक शिक्षा की आवश्यकता है, तो देखिए प्राथमिक शिक्षा की आवश्यकता चार से छह वर्ष के बच्चों के लिए स्थानीय प्रवेश के अकॉर्डिंग भी है, प्राथमिक शिक्षा में योगदान के लिए भी है, अभिभावकों और समुदाय के लिए भी है। तो कुल मिलाकर के ऑप्शन डी जो यहाँ पे वो राइट हो जाएगा। पूर्व प्राथमिक शिक्षा का उद्देश्य है बच्चों में स्वस्थ आदतों का विकास करना, वांछित सामाजिक दृष्टिकोण के विकास के लिए भी पूर्व प्राथमिक शिक्षा का उद्देश्य है और बच्चों में सौंदर्य बोध बढ़ाने के लिए भी। तो कुल मिलाकर के ऑप्शन डी जो है वह राइट हो जाएगा। पहली अनिवार्य शिक्षा कब लागू की गई? पहली जो अनिवार्य शिक्षा है वो 26 अगस्त 2009 में लागू की गई। कुरान खानी नामक संस्कार जो संबंध, ये किससे संबंधित है? तो कुरान खानी नामक संस्कार मुस्लिम काल में प्रारंभिक शिक्षा का प्रारंभ है। और मदरस, और दूसरा जो इसमें ऑप्शन है 4 वर्ष 4 माह 4 दिन में संपन्न कराया जाने वाला शिक्षा संस्कार, तो ये दोनों ही संस्कार, हालांकि जो 4 वर्ष 4 माह 4 दिन में होता था उसको बिस्मिल्लाह, अ, संस्कार कहते हैं या बिस्मिल्लाह नामक रस्म अदा कराई जाती थी, लेकिन उसमें कुरान की ही आयतें पढ़ी जाती थी, इसलिए इसको कुरान खानी भी कहते हैं। तो ऑप्शन जो डी रहेगा वो यहाँ पे राइट हो जाएगा। आप ये ना कहें कि सर उसमें आपने बिस्मिल्लाह बताया है, ये कुरान खानी आ गया, तो बिस्मिल्लाह में भी तो कुरान की ही आयतें पढ़ी जाती थी, इसलिए इसको कुरान खानी लिख दिया इन्होंने। चलिए यहाँ तक बात क्लियर होती है। आधुनिक भारत में प्रारंभिक शिक्षा का जो विकास है वो 1882 हंटर आयोग माना जाता है। शिक्षा का विकास माना जाता है 1882 हंटर आयोग। अपव्यय और अवरोधन में कमी का सुझाव किस आयोग ने दिया? तो ये कोठारी आयोग ने दिया था। प्राथमिक शिक्षा के लक्ष्य प्राप्ति हेतु जो कार्यक्रम है, एक तो ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड है, दूसरा एस एस ए यानी सर्व शिक्षा अभियान है, तीसरा शिक्षा गारंटी योजना है। उपरोक्त सभी जो ऑप्शन है वो राइट हो जाएंगे। प्राथमिक शिक्षा का महत्व क्या है? प्राथमिक शिक्षा का महत्व है व्यावहारिक जीवन की शिक्षा के लिए जो है प्राथमिक शिक्षा दी जाए, प्रेम और सहयोग की नींव यहाँ पे रखी जाती है। अनिवार्य और सार्वभौमिक शिक्षा के लिए भी प्राथमिक शिक्षा का बहुत महत्व है, इसलिए ऑप्शन डी राइट हो जाता है। ई सी सी ई शब्द में मुख्य शब्द जो शामिल है वो बचपन, देखभाल, शिक्षा, ये सभी इसमें इंक्लूड हो जाते हैं। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट प्रश्न है, बच्चों का आंगनवाड़ी रिकॉर्ड उन्हें डैश में प्रवेश दिलाने में मदद करता है। बच्चों का आंगनवाड़ी रिकॉर्ड उन्हें स्कूल में प्रवेश दिलाने में मदद करता है। भारतीय शिक्षा प्रणाली शिक्षा को किस रूप में परिभाषित करती है? तो यह सत्य की खोज में मानव आत्मा के प्रशिक्षण के रूप में डिफाइन करती है। पूर्व प्राथमिक शिक्षा ग्रहण करने के लिए जो उपयुक्त आयु है वो 2 से 6 वर्ष मानी गई है। विभिन्न प्रकार के पूर्व प्राथमिक विद्यालय हैं, इसमें आपका किंडरगार्टन, मॉन्टेसरी, नर्सरी, बालवाड़ी, आंगनवाड़ी, ये सभी प्रकार के विद्यालय इसमें आ जाते हैं। भारत में सर्व शिक्षा अभियान के अंतर्गत कौन से निकाय स्थापित किए गए हैं? तो इसमें एक तो बीआरसी, दूसरा सीआरसी, ये दोनों ही निकाय इसमें स्थापित किए गए हैं। स्कूली बच्चों की शिक्षा से बोझ कम करने का सुझाव किस समिति ने दिया था? तो वह यशपाल समिति थी। स्कूली बच्चों का ड्रॉप, ड्रॉप आउट का मतलब होता है बिना शिक्षा पूरी किए स्कूल छोड़ देना, बिना शिक्षा पूरी किए स्कूल छोड़ देना, स्कूल से चले जाना, इसका मतलब ड्रॉप आउट होता है।
अगला प्रश्न आपके सामने है, यूईई का संबंध किससे है? यूईई का संबंध प्रारंभिक विद्यालय से है। किससे है? प्रारंभिक विद्यालय से है। आगे बढ़ेंगे तो नेक्स्ट प्रश्न आपको मिलेगा, प्रारंभिक शिक्षा का सार्वभौमिकरण है। प्रारंभिक शिक्षा का सार्वभौमिकरण का मतलब होता है संवैधानिक प्रावधान और मौलिक अधिकार। तो उपरोक्त ऑप्शन ए और बी दोनों ही राइट हो जाएंगे। एसएसए किसके बीच एक साझेदारी है? तो यह केंद्र, राज्य और स्थानीय सरकार के बीच में एक साझेदारी है। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा तैयार करने के लिए उत्तरदायी जो संस्था है वह हमारी एनसीईआरटी है। कौन सी संस्था है? एनसीईआरटी है। ओके, यहाँ तक बात क्लियर होती है। डाइट की स्थापना किसकी सिफारिश पर की गई? जो डाइट है इसकी स्थापना एनईपी 1986 की सिफारिश पर डाइट की स्थापना की गई थी। अगला प्रश्न है आपके सामने, एसएसए का सीधा सा मतलब क्या है? एसएसए का सीधा सा मतलब होता है सभी के लिए शिक्षा। प्रारंभिक स्तर पर सार्वभौमिकरण, प्रतिधारण और उपलब्धि सुनिश्चित करने के लिए भारत सरकार द्वारा शुरू किया गया जो कार्यक्रम है वह सतत एवं व्यापक मूल्यांकन कार्यक्रम है। प्रारंभिक शिक्षा के सार्वभौमिकरण का अर्थ होता है कोई ट्यूशन फीस नहीं, मुफ्त किताबें, स्टेशनरी, मुफ्त मध्याह्न मध्याह्न भोजन योजना, ये सभी, ठीक है। और राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा कब शुरू की गई? राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की जो रूपरेखा है वो 2005 में शुरू की गई। कब? 2005 में। जिला प्राथमिक शिक्षा कार्यक्रम यानी कि डीपीईपी। अब आप दोनों चीज़ें ध्यान रखेंगे, आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि डीपीईपी का पूरा नाम क्या है, जिला प्राथमिक शिक्षा कार्यक्रम कब शुरू किया गया? 1994 में शुरू किया गया। कक्षा 1 से 5 तक के लिए हिंदी, गणित और पर्यावरण विज्ञान में पाठ्य सामग्री विकसित करना किसका कार्य क्षेत्र है? तो यह एनसीईआरटी का कार्य क्षेत्र है। प्राथमिक विद्यालय की आवश्यकताओं के साथ समायोजन के लिए बच्चों को आवश्यक तैयारी प्रदान करना मुख्य उद्देश्य है ईसीसीई का। किसका? ईसीसीई का। आगे बढ़ें उससे पहले आपको हम बता दें ईसीसीई का फुल फॉर्म होता है early child childhood care and education. क्या होता है? Early childhood care and education. चलिए सेकंड चैप्टर आपके सामने। क्वेश्चन कहता है माध्यमिक शिक्षा अंतिम चरण है। माध्यमिक शिक्षा का अंतिम चरण, माध्यमिक शिक्षा अंतिम चरण है किसका है? अनिवार्य शिक्षा का अंतिम चरण है। ड्रॉप आउट की सर्वाधिक संख्या है। ड्रॉप आउट की सर्वाधिक संख्या माध्यमिक शिक्षा में है। किसमें है? माध्यमिक शिक्षा में है। माध्यमिक शिक्षा में समस्याओं के प्रमुख समाधानों में से एक है तो वह एक तो पाठ्यक्रम का सुधार हो गया, विद्यालय का नियमित निरीक्षण करना, अतिरिक्त शिक्षकों की नियुक्ति हो, उपरोक्त सभी ऑप्शन यहाँ पे राइट हो जाते हैं। माध्यमिक शिक्षा में आमतौर पर किस आयु वर्ग के बच्चों को शामिल किया जाता है? तो इसमें 14 से 18 साल के बच्चों को शामिल किया जाता है।
एनईपी 1986 के द्वारा विविध पाठ्यक्रम किसको प्रदान किया गया? ये माध्यमिक चरण के अंतर्गत इसको माध्यमिक चरण को प्रदान किया गया, ऐसा कह सकते हैं। सीबीएसई द्वारा स्कूलों को संबद्धता प्रदान की जाती है उच्च माध्यमिक स्तर की, ठीक है, उच्च माध्यमिक स्तर पर जो है सीबीएसई द्वारा स्कूलों को संबद्धता प्रदान की जाती है। निम्न में से किसे ताराचंद समिति ने सिफारिश प्रदान की? किसकी जो है कि ताराचंद समिति ने सिफारिश की? तो वह माध्यमिक शिक्षा है। ताराचंद समिति 1948 के सुझाव क्या थे? इसका सुझाव था माध्यमिक विद्यालयों को बहुपक्षीय बनाया जाए और संपूर्ण माध्यमिक शिक्षा संरचना की जांच हेतु आयोग की नियुक्ति होनी चाहिए। तो इस तरीके से ऑप्शन यहाँ पे जो सी है वह राइट हो जाता है। अगला प्रश्न, कौन सा एक राष्ट्रीय ज्ञान आयोग 2006-2009 का घटक नहीं है? तो यह ज्ञान का ऋणदान, ये जो है इसका घटक नहीं है, बाकी ज्ञान तक पहुंच हो, ज्ञान की अवधारणा हो, सेवाओं की डिलीवरी हो, इन सब का घटक है। उन्नीस सौ बावन में स्थापित माध्यमिक शिक्षा आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो इसके जो अध्यक्ष थे वो डॉक्टर ए एल मुदालियर थे। मुदालियर आयोग की सिफारिशें क्या थी? इसकी जो रिकमेंडेशंस थी, एक तो त्रिभाषा सूत्र होना चाहिए और दूसरा इसमें माध्यमिक शिक्षा को तीन वर्ष की राष्ट्रीय प्रणाली होनी चाहिए, उच्चतर माध्यमिक प्रणाली की स्थापना की जानी चाहिए। ये रिकमेंडेशंस थी मुदालियर आयोग की। आगे बढ़ेंगे तो आपको नेक्स्ट प्रश्न मिलेगा, 1917 में पहला शिक्षा विभाग कहाँ शुरू किया गया? तो पहला शिक्षा विभाग कलकत्ता विश्वविद्यालय में शुरू किया गया। और अगला प्रश्न है, 23 सितंबर उन्नीस सौ बावन को डॉक्टर ए लक्ष्मण स्वामी मुदालियर की अध्यक्षता में मुदालियर आयोग की स्थापना की गई, जिसमें वहाँ के कुलपति कौन थे? तो उस समय वहाँ कहाँ के कुलपति थे? हाँ, ये कह रहा है जो लक्ष्मण स्वामी मुदालियर हैं वो कहाँ के कुलपति थे? तो ये मद्रास विश्वविद्यालय के कुलपति थे। माध्यमिक शिक्षा की सार्वजनिकरण का लक्ष्य कब निर्धारित किया गया? 2009 से 2017 के बीच में, 2009 से 2017 का जो लक्ष्य है वो निर्धारित किया गया। माध्यमिक शिक्षा में एससीईआरटी का मुख्य कार्य क्षेत्र है मूल्यांकन तकनीकी का विकास करना। एससीईआरटी का पूर्व नाम क्या था? एससीईआरटी का जो पूर्व नाम, पहले जो नाम था वो राज्य शिक्षा संस्थान था। राष्ट्रीय स्तर की परीक्षा जिसे राष्ट्रीय प्रतिभा खोज एनटीएसई कहा जाता है, किसके द्वारा आयोजित की जाती है? तो यह एनसीईआरटी के द्वारा आयोजित की जाती है। अगला प्रश्न है, माध्यमिक शिक्षा के सामान्य और व्यावसायिक लक्ष्य और उद्देश्य हैं। तो इनका लक्ष्य और उद्देश्य है व्यक्तित्व का विकास करना, ठीक है। और माध्यमिक शिक्षा का सामान्य और व्यावसायिक लक्ष्य और उद्देश्य की बात करें तो हालांकि व्यक्तित्व का विकास करना है, लेकिन अगर लोकतांत्रिक नागरिकता का विकास करना, व्यावसायिक दक्षता में सुधार होना, व्यक्तित्व का विकास नहीं, ऑप्शन सी ही इसमें बेस्ट है। आगे बढ़ते हैं, किस आयोग ने माध्यमिक शिक्षा को उत्पादक बनाने की पुरजोर सिफारिश की थी? तो वह कोठारी आयोग है। कौन सा आयोग है? कोठारी आयोग है।
भारत में माध्यमिक शिक्षा में सुधार की शुरुआत जो हुई, माध्यमिक शिक्षा में सुधार की शुरुआत ब्रिटिश शासन से हुई। सीबीसीई को अपना वर्तमान नाम केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड किस वर्ष दिया गया? तो यह उन्नीस सौ बावन में दिया गया। शिक्षा के ten plus two plus three pattern के लिए सबसे पहले सुझाव किसने दिया? तो सबसे पहले जो सुझाव था वह कलकत्ता विश्वविद्यालय 1917-19 ने दिया। Ten plus two plus three शिक्षा पद्धति लागू की गई तो यह N E P nine eighty, N E P उन्नीस सौ छियासी में ten plus two plus three को लागू किया गया। केंद्रीय अंग्रेजी व विदेशी भाषा संस्थान कहाँ है? हैदराबाद में है। स्कूल स्वास्थ्य सेवा योजना शुरू करने की सलाह किस आयोग ने दी थी? तो वह आयोग है हमारा माध्यमिक शिक्षा आयोग, जिसने दी थी, माध्यमिक शिक्षा आयोग है। हमारी वर्तमान परीक्षा प्रणाली के माध्यम से उद्देश्यों के किस क्षेत्र का मूल्यांकन नहीं किया जा रहा है? तो इसमें जो है कि, अ, किस क्षेत्र का, तो प्रभावी क्षेत्र का मूल्यांकन नहीं किया जा रहा है। पाठचर्या किसके लिए मार्गदर्शन प्रदान करती है? तो पाठचर्या छात्र के लिए मार्गदर्शन का काम करती है। प्रारंभिक और माध्यमिक शिक्षा निदेशालय की स्थापना कब की गई थी? 1950 में। 1950 में। मानव संसाधन विकास मंत्रालय की स्थापना 1985 में हुई। और कौन सा राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान का उद्देश्य नहीं है? तो उच्च प्राथ-, उच्च माध्यमिक स्तर की शिक्षा में पहुंच सन 2017 तक, ये राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान का उद्देश्य नहीं है। अगली परिभाषा है माध्यमिक शिक्षा शिक्षा का वो समय है जो सामान्यतः 12 से 17 आयु वर्ग के बालकों के लिए होता है। तो ये परिभाषा किसने दी है? सी वी गुड ने दी है। किसने? सी वी गुड ने यह परिभाषा दी है। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न कहता है, अ, उच्च शिक्षा विश्वविद्यालय के प्रकार हैं। उच्च शिक्षा विश्वविद्यालय, देखिए केंद्रीय विश्वविद्यालय हो या राज्य विश्वविद्यालय हो, डीम्ड विश्वविद्यालय हो, इनमें सभी में उच्च शिक्षा दी जाती है, इसलिए ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। उच्च शिक्षा के स्तर के गिरने का कारण होता है प्रशासनिक भी हो सकता है, सामाजिक कारण भी हो सकता है जिसकी वजह से उच्च शिक्षा का स्तर गिर गया, राजनीतिक कारण भी हो सकता है, इसलिए ऑप्शन जो डी रहेगा वह राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है उच्च शिक्षा, अ, से संबंधित आयोग भारत में कौन सा बना? उच्च शिक्षा से संबंधित जो आयोग है भारत में वह राधाकृष्णन आयोग बना। विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग कब बना? विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग, अ, हमारा 4 नवंबर, अ, 1948 में बना था। इसमें 4 नवंबर कहीं पे ऑप्शन ही नहीं है, तो आप ध्यान रखेंगे 4 नवंबर 1948 को क्या हुआ, हमारा विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग बना था। ओके, इग्नू की स्थापना कब हुई? आप सभी को पता है सितंबर 1985 में इग्नू की स्थापना हुई थी। इग्नू की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना में की गई? तो इग्नू की स्थापना जो है वह किस पंचवर्षीय योजना में की गई? सातवीं पंचवर्षीय योजना में। किसमें? सातवीं। देश का भविष्य उसकी कक्षाओं में निर्मित हो रहा है, किस आयोग ने यह टिप्पणी की? तो यह जो टिप्पणी है वो कोठारी आयोग ने की थी प्यारे दोस्तों। किसने की थी? कोठारी आयोग ने की थी, जो कि इसमें ऑप्शन में नहीं है, तो आप इस बात को ध्यान रखेंगे। ठीक है, कोठारी आयोग ने की थी। यूजीसी की स्थापना कब हुई? यूजीसी की स्थापना नवंबर 1956 में हुई। यूजीसी के पहले अध्यक्ष कौन थे? सी डी देशमुख जो हैं ये यूजीसी के पहले अध्यक्ष थे। आगे बढ़ते हैं, यूजीसी का मुख्यालय कहाँ है भैया? यूजीसी का मुख्यालय नई दिल्ली में है। यूजीसी की स्थापना डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन की अनुशंसा के आधार पर की गई थी। ऑप्शन सी राइट हो गया। ठीक है, कथन पहला है, यूजीसी 1956 में संसद के एक अधिनियम द्वारा भारत सरकार का एक वैधानिक संगठन बन गया। और दूसरा स्टेटमेंट क्या है, पढ़िए आगे। दूसरा है कि एनसीईआरटी भारत सरकार द्वारा 1961 में स्थापित एक स्वायत्त संगठन है। तो कथन एक और दो दोनों ही यहाँ पे सत्य हैं। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन भारत के केंद्रीय विश्वविद्यालय हैं? तो इसमें आपका नागालैंड विश्वविद्यालय नागालैंड और आचार्य नागार्जुन विश्वविद्यालय आंध्र प्रदेश, मणिपुर विश्वविद्यालय मणिपुर, ये सभी जो हैं वो भारत के केंद्रीय विश्वविद्यालय हैं, इसलिए ऑप्शन डी राइट रहेगा। सर्वाधिक उच्च शिक्षा संस्थानों वाला जो देश है वह भारत है। कौन है? भारत है। एनएसक्यूएफ अर्थात राष्ट्रीय कौशल योग्यता ढांचा स्तरों की श्रृंखला के अनुसार योग्यता का आयोजन करता है। तो ज्ञान, कौशल और योग्यता क्या हो जाएगा? ज्ञान, कौशल और योग्यता। Option A is the right one this question. सोलह नंबर क्वेश्चन कहता है, वैश्वीकरण द्वारा शिक्षा में क्या परिवर्तन आवश्यक है? वैश्वीकरण द्वारा शिक्षा में शैक्षिक अवसरों की समानता सबको मिल जाती है। उच्च शिक्षा में अभी भी बोलबाला है अंग्रेजी का। निम्न में से कौन सा निकाय उच्च शिक्षा के लिए अनुदान नहीं देता है? तो वह नगर निगम और जिला परिषद जो निकाय है उच्च शिक्षा के लिए अनुदान नहीं देता है। उच्च शिक्षा में शिक्षण का सबसे महत्वपूर्ण कारक है छात्रों को, इसमें हो जाएगा हमारा छात्रों को सूचना के स्रोतों की ओर ले जाना। Option C is the right one in this question. Twenty number question कहता है कि उच्च शिक्षा में छात्रों को बेहतर ढंग से प्रेरित किया जाता है तो व्यक्तिगत उपलब्धि के लिए। वर्ष 1947-48 में डिग्री स्तर पर तकनीकी संस्थानों की जो संख्या है वह लगभग 38 थी। भारतीय शिक्षा आयोग उन्नीस सौ चौंसठ छियासठ ने समय सारणी, उपयुक्त शिक्षक और नैतिक शिक्षण के तरीकों की सिफारिश की है। राष्ट्रीय शिक्षा योजना एवं प्रशासन संस्थान को एक डीम्ड विश्वविद्यालय में परिवर्तित कर दिया गया है और अब इसे कहा जाता है न्यूपा। क्या कहा जाता है? न्यूपा कहा जाता है। यूजीसी इन्फोनेट नेटवर्क को चलाया और प्रतिबंधित किया जाता है। किसके माध्यम से इसको चलाया और प्रतिबंधित किया जाता है? तो इसको E R N E T के माध्यम से चलाया और प्रतिबंधित किया जाता है। यूजीसी ने कैरियर ओरिएंटेशन प्रोग्राम शुरू किया है। इसने उन्नीस सौ चौरानवे पंचानवे में कैरियर ओरिएंटेशन प्रोग्राम शुरू किया। संक्षिप्त नाम स्कोव है। स्कोप जो है यह standing committee of vocational education का छोटा नाम है। आवासीय विश्वविद्यालय ऐसे विश्वविद्यालय हैं जिनके पास शिक्षा प्रदान करने के लिए केंद्रीय परिसर की व्यवस्था है। Option A is the right one over here. अगला प्रश्न आपके सामने है, न्यूपा को किस वर्ष डीम्ड यूनिवर्सिटी का दर्जा मिला? तो न्यूपा को 2006 में जो है कि डीम्ड यूनिवर्सिटी का दर्जा मिला था। माध्यमिक शिक्षा में आमतौर पर किस आयु वर्ग के बच्चे शामिल होते हैं? तो इसमें 14 से 18 वर्ष के बच्चे शामिल होते हैं। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 में विविध पाठ्यक्रम की बात किसके लिए कही गई? तो ये जो बात है वो माध्यमिक स्तर के लिए कही गई। सीबीएसई किस प्रकार के स्कूलों को संबद्धता प्रदान करता है? तो यह माध्यमिक स्तर प्रकार के जो विद्यालय होते हैं उनको संबद्धता प्रदान करता है। Journal of educational planning and administration जो है यह क्या है? यह एन ई वी पी ए है, ठीक है, N E V P A. तो इस तरीके से ऑप्शन जो डी है वो यहाँ पे राइट हो जाता है। हम बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। प्रश्न कहता है बेसिक शिक्षा का जनक जो है वो किसको कहते हैं? महात्मा गांधी जी को कहा जाता है। वैदिक काल में शिक्षा का आरंभ किस संस्कार से होता था? तो वह यह उपनयन संस्कार से होता था। वैदिक काल में शिक्षा का जो प्रारंभ है किस संस्कार से होता था? उपनयन संस्कार से। देखिए ये जो प्रश्न है आपका ये कंफ्यूजन वाला प्रश्न है, ठीक है। इसमें क्या कंफ्यूजन है? कंफ्यूजन ये है कि वैदिक काल में जो शिक्षा का आरंभ होता था वो विद्यारंभ संस्कार से होता था, ठीक है, उसको विद्यारंभ संस्कार कहते थे। और इसमें जो ऑप्शन हम उपनयन संस्कार बता रहे हैं, ये उपनयन संस्कार जब बालक उच्च शिक्षा में प्रवेश लेता था तब बालक का उपनयन संस्कार किया जाता था, ठीक है। शिक्षा का आरंभ नहीं होता था, उच्च शिक्षा के लिए उपनयन संस्कार किया जाता था। लेकिन इसको टिक इसलिए करना पड़ रहा है क्योंकि ऑप्शन दूसरा नहीं है। देखिए शरणत्रयी और पब्जा ये दोनों ही बौद्ध काल से संबंधित शब्द हैं। कि अब यानी कि पब्जा संस्कार बौद्ध काल में होता था, वहीं पे उसी से रिलेटेड हमारा ये शरणत्रयी है। तो ये तो दोनों चले गए बौद्ध काल में, बिस्मिल्लाह चला गया मध्यकाल में, बचा हमारे पास सिर्फ वैदिक काल और वैदिक काल का बचा उपनयन। तो इस तरीके से जब कई बार हमें सटीक आंसर ना मिले तो उससे रिलेटेड जो मिलता है उसको हम सही कर लेते हैं। वैदिक काल और उपनयन ये दोनों सही बैठ रहे हैं तो ऑप्शन सी मान के चलो। बाकी सटीक तरीके से समझो तो उपनयन संस्कार वैदिक काल में जब बालक उच्च शिक्षा में प्रवेश करता था तब उसका उपनयन संस्कार होता था। आगे बढ़ते हैं, चलिए क्वेश्चन समझ आ गया आपको। वाक्यांश समान शैक्षिक अवसर का अर्थ क्या है? देखिए समान शैक्षिक अवसर का अर्थ है बालक जिस प्रकार की शिक्षा के लिए उपयुक्त है उसके लिए समान अवसर प्रदान करना, यही समान शैक्षिक अवसर है। ऑप्शन ए राइट हो जाता है। अनिवार्य शिक्षा का पहला चरण है प्रारंभिक शिक्षा। अनिवार्य शिक्षा का पहला चरण है प्रारंभिक शिक्षा। भारत में प्राथमिक शिक्षा स्तर पर होने वाले अपव्यय एवं अवरोधन की ओर सबसे पहले किसने ध्यान दिया था? हर्टाग समिति ने। किसने ध्यान दिया था? हर्टाग समिति ने। जिला स्तर पर प्राथमिक शिक्षा का प्रशासन एवं नियंत्रण किसके अधीन रहता है? बेसिक शिक्षा अधिकारी के। किसके अधीन रहता है? बेसिक शिक्षा अधिकारी के। प्राथमिक शिक्षा के पाठ्यक्रम को गुणवत्तापूर्ण बनाने के लिए कौन सा सुझाव सबसे अधिक उपयोगी होगा? तो इसमें पाठ्यक्रम को बालकों के जीवन से जोड़ा जाए, पाठ्यक्रम को बालकों के सर्वांगीण विकास करने वाला बनाया जाए, पाठ्यक्रम में पुस्तकों पर अधिक बल न देकर हस्तकार पर अधिक बल दिया जाए। तो कुल मिलाकर के ये सभी सुझाव अधिक उपयोगी होंगे और ऑप्शन आपका जो डी है वह राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट प्रश्न है आपका, प्राथमिक शिक्षा के शिक्षकों की मुख्य समस्या क्या है? देखिए प्राथमिक शिक्षा के जो टीचर्स हैं उनकी मेन प्रॉब्लम है शिक्षण के अतिरिक्त बाकी जो शिक्षण से संबंधित काम नहीं है वो भी उनसे लिए जा रहे हैं। विद्यालय में आवश्यकता के अनुसार टीचर उपलब्ध नहीं है, शिक्षकों की आर्थिक, सामाजिक, व्यावसायिक सुविधाओं और सम्मान नहीं मिलता है। तो इस तरीके से ऑप्शन डी राइट हो जाता है। प्राथमिक शिक्षा के स्तर में गिरावट का जो मुख्य कारण है वो मुख्य कारण कौन सा है? इसका जो मुख्य कारण है प्यारे दोस्तों, एक तो विद्यालय की भौतिक संरचना का अच्छा न होना, विद्यालय में शैक्षिक संसाधनों का अभाव होना, संकीर्ण, अरुचिकर और पुस्तकीय पाठ्यक्रम का होना, ये क्या है, ये इसमें ये सभी इसमें मेन कारण हो जाते हैं। ऑप्शन जो डी है वो अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन हमारा राइट हो जाता है। दस नंबर क्वेश्चन कहता है कि माध्यमिक स्तर पर उच्च ड्रॉप आउट दर का मुख्य कारण जो माना जाता है उसमें किशोरों में अनुशासन की कमी आ जाती है, माता-पिता की अशिक्षा, गरीबी भी हो सकती है, अवास्तविक पाठ्यक्रम भी हो सकता है। तो उपरोक्त सभी ऑप्शंस यहाँ पे राइट हो जाते हैं।
माध्यमिक स्तर पर नामांकन और प्रतिधारण बढ़ाने के लिए सरकार ने पेश किया है मुफ्त प्रवेश और मासिक शुल्क, मुफ्त गणवेश और किताबें, लड़कियों व पिछड़े वर्गों के लिए विशेष प्रोत्साहन, ये सब कुछ जो है कि सरकार ने पेश किया है। तो उपरोक्त सभी ऑप्शंस यहाँ पे राइट हो जाते हैं। माध्यमिक शिक्षा की गुणवत्ता में सुधार के लिए कई सुधार किए जाने की आवश्यकता है। कौन-कौन से? जैसे एक तो आईसीटी का कार्यान्वयन हो गया, स्थानीय आवश्यकताओं के अनुसार पाठ्यक्रम को अपनाना। देखिए एक सेकंड, क्वेश्चन दोबारा पढ़ते हैं। कहता है माध्यमिक शिक्षा की गुणवत्ता में सुधार के लिए कई सुधार किए जाने की आवश्यकता है। स्थानीय आवश्यकताओं के अनुसार पाठ्यक्रम को अपनाया जाए, अच्छी बुनियादी ढांचा प्रदान किया जाए, आईसीटी को व्यवहार में लाया जाए। ऑप्शन यहाँ पे जो डी है वो ज़्यादा सटीक आंसर है, सारे ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है लड़कियों की माध्यमिक शिक्षा जारी रखने के लिए ग्रामीण क्षेत्र में निम्नलिखित में से कौन सी कठिनाइयाँ होती हैं? तो इसमें एक तो माता-पिता अपनी बेटियों को लड़कों के साथ सहशिक्षा नहीं देना चाहते हैं, माता-पिता की गरीबी भी इसमें समस्या होती है, घर के काम में और खेती के काम में लड़कियों की मदद लेना, इस वजह से ग्रामीण क्षेत्र में ये सब कठिनाइयाँ देखने को मिलती हैं। उपरोक्त सभी ऑप्शंस राइट हैं। माध्यमिक शिक्षा का अंतिम चरण हमारी अनिवार्य शिक्षा है। कौन सी शिक्षा? अनिवार्य। माध्यमिक शिक्षा में समस्याओं का एक प्रमुख जो समाधान है, एक तो पाठ्यचर्या में सुधार किया जाए, नियमित स्कूल निरीक्षण होता रहे, अतिरिक्त शिक्षकों की भर्ती की जाए, इसलिए ऑप्शन डी जो है वह राइट हो जाएगा। माध्यमिक शिक्षा में कुछ प्रमुख चुनौतियों में शामिल हैं, इसमें उच्च ड्रॉप आउट दर है, अवास्तविक पाठ्यक्रम है, शिक्षकों की कमी है। तो कुल मिलाकर के उपरोक्त सभी ऑप्शन राइट हो जाते हैं। माध्यमिक स्तर पर उच्च ड्रॉप आउट दर का मुख्य कारण है किशोरों में डिसिप्लिन नहीं है और निरक्षरता और माता-पिता की गरीबी है, पाठ्यचर्या जो सिलेबस है वो ठीक नहीं है, वास्तविक नहीं है। तो कुल मिलाकर के ये सभी जो हैं माध्यमिक स्तर पर उच्च ड्रॉप आउट दर के मुख्य कारण हैं। माध्यमिक स्तर पर नामांकन और प्रतिधारण बढ़ाने के लिए सरकार ने शुरू किया है, तो इसमें सरकार ने मुफ्त प्रवेश, मासिक शुल्क हो, मुफ्त वर्दी किताबें और लड़कियां और पिछड़े वर्गों के लिए विशेष प्रोत्साहन दिया जा रहा है, ये सभी जो है सरकार ने शुरू किया है। उच्च शिक्षा संबंधित प्रमुख मुद्दा क्या है? उच्च शिक्षा से संबंधित जो हमारा प्रमुख मुद्दा है वो एक तो इसमें शिक्षित बेरोजगारी है और प्रतिभा पलायन है, परीक्षा मूल्यांकन का स्तर ठीक नहीं है। तो कुल मिलाकर ऑप्शन डी राइट हो जाता है। भारत में हम उच्च शिक्षा के मात्रात्मक विकास की समस्या का सामना कर रहे हैं। सबसे अच्छा समाधान हो सकता है आजीवन सीखने के लिए वैकल्पिक अवसर प्रदान किए जाएं। एक निवेश के रूप में शिक्षा का उद्देश्य है उत्पादकता को बढ़ाना। कौन सा शिक्षा पर राष्ट्रीय नीति 1986 की सिफारिशों में शामिल नहीं था? तो इसमें संरक्षकों का प्रशिक्षण जो है वह इसमें शिक्षा पर संरक्षकों का प्रशिक्षण राष्ट्रीय नीति 1986 की सिफारिशों में शामिल नहीं था। ऑप्शन डी यहाँ पे राइट हो जाता है। आगे बढ़ते हैं, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 में सिफारिश की गई है शिक्षा का पुनर्गठन किया जाए। विश्वविद्यालय की स्वायत्तता का क्षेत्र क्या है? एक तो इसमें छात्रों के प्रवेश में, शिक्षकों की नियुक्तियों में और परीक्षाएँ कराने में, सभी में विद्यालय, ये सभी जो हैं विश्वविद्यालय की स्वायत्तता के क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं, इसलिए ऑप्शन डी यहाँ पे राइट हो जाएगा। शिक्षित बेरोजगारी का दुष्परिणाम होता है आपराधिक आपराधिक प्रवृत्ति बढ़ जाती है, मानसिक संघर्ष होने लगते हैं, समाज में कानून और व्यवस्था की समस्या उत्पन्न हो जाती है, ये सभी समस्याएँ खड़ी हो जाती हैं। उच्च शिक्षा के स्तर में गिरावट के लिए कौन उत्तरदायी है? उच्च शिक्षा के स्तर में गिरावट के लिए इसमें छात्र, शिक्षक, सरकार सभी जो है वो इसमें रिस्पॉन्सिबल हैं। माध्यमिक शिक्षा की गुणवत्ता में सुधार के लिए प्रयास किए गए। इसमें स्थानीय आवश्यकताओं के अनुसार पाठ्यक्रम को अपनाना, अच्छा बुनियादी ढांचा प्रदान करना, आईसीटी को व्यवहार में लाना, ये सभी जो है प्रयास किए गए हैं। राष्ट्रीय स्तर पर आरएमएसए के कार्यान्वयन, निगरानी और मूल्यांकन के लिए एक नोडल एजेंसी के रूप में कार्य करने वाली संस्था हमारी एनसीईआरटी है। किस आयोग ने माध्यमिक शिक्षा को उत्पादक बनाने की पुरजोर सिफारिश की? वह कोठारी आयोग है। माध्यमिक शिक्षा की प्रमुख समस्या है अनुपयोगी पाठ्यक्रम है, उद्देश्य विहीनता है, अनुशासनहीनता है, उपरोक्त सभी जो हैं ये माध्यमिक शिक्षा की प्रमुख समस्याएँ हैं। अगला प्रश्न आपके सामने, प्रश्न कहता है माध्यमिक शिक्षा के प्रसार का अर्थ क्या है? माध्यमिक शिक्षा के प्रसार का अर्थ है माध्यमिक विद्यालयों की संख्या में वृद्धि हो, माध्यमिक विद्यालयों में बालकों के नामांकन में वृद्धि हो, माध्यमिक विद्यालयों में प्रवेश के बाद रोके रखना, ये सभी माध्यमिक शिक्षा के प्रसार के अर्थ को इंडिकेट करते हैं। छात्रों की अनुशासनहीनता के लिए कौन उत्तरदायी है? तो इसमें दोषपूर्ण परीक्षा प्रणाली, अनुपयोगी पाठ्यक्रम, उद्देश्यहीनता, ये सभी छात्रों की अनुशासनहीनता के लिए उत्तरदायी हैं। एनसीईआरटी ने the curriculum for the ten year school नामक दस्तावेज जो है कब तैयार किया? 1975 में। कब तैयार किया? 1975 में। माध्यमिक शिक्षकों की स्थिति को सुधारने के लिए क्या किया जाना चाहिए? इसमें शिक्षकों की आर्थिक स्थिति में सुधार किया जाए, शिक्षकों को समाज में उच्च स्थान प्रदान किया जाए, शिक्षकों की व्यावसायिक स्थिति को भी सुधारा जाए। कुल मिलाकर ऑप्शन जो डी है वो यहाँ पे राइट हो जाता है। प्यारे दोस्तों, आपको बताते चलें कि हम पेड कंटेंट भी प्रोवाइड कराते हैं। पेड कंटेंट का मतलब होता है कि आपको कुछ फीस पे करनी होती है एंड कंप्लीट नोट्स आपको प्रोवाइड करा दिए जाते हैं, चार पेपर के कंप्लीट नोट्स, जिसमें आपको जो है कि शॉर्ट नोट्स कह लें या फिर वन लीनियर कंटेंट कह लें, ठीक है। आपको सब्जेक्टिव कंटेंट मिल जाता है, आपको ऑब्जेक्टिव कंटेंट मिल जाता है, आपको पीवाईक्यूज मिल जाते हैं, आपको एमसीक्यूज मिल जाते हैं। तो ये सारा कंटेंट, Question Bank की पीडीएफ आपको मिल जाती है।
ये सारा मटेरियल एक जगह लेने के लिए आप हमें 9628182649 इस नंबर पे व्हाट्सएप मैसेज करके नोट्स की इन्फॉर्मेशन और अगर लेना चाहते तो ले सकते हैं। नोट्स लेने के लिए जो नंबर दिया गया है यहाँ मैसेज करें, आपको पूरा प्रोसेस सेंड कर दिया जाएगा। चलिए चैप्टर नंबर फाइव पे आते हैं। पहला प्रश्न आपके सामने है, अध्यापक शिक्षा के उद्देश्य क्या हैं? शिक्षक शिक्षा का उद्देश्य है तर्क संगत सोच तथा वैज्ञानिक अभिवृत्ति विकसित करना, ज्ञान, दान और अनुभवों की पुनर्रचना करने योग्य बनाना, क्रियात्मक अनुसंधान के लिए अभिरुचि और कौशल विकसित करना, ये सभी जो हैं वो अध्यापक शिक्षा के उद्देश्य हैं। शिक्षक शिक्षा, देखिए सेवा पूर्व अध्यापक शिक्षा, सेवाकालीन शिक्षक शिक्षा, ये दोनों ही अध्यापक शिक्षा के प्रकार हैं। चाहे अध्यापक शिक्षा का हो चाहे शिक्षक शिक्षा का हो, एक ही बात है। अगला प्रश्न आपके सामने, इधर कुछ क्षेत्रीय प्रशिक्षण संस्थान हैं और इधर उनके मुख्यालय हैं, इनको हम मिलाएंगे। देखिए पूर्वी जो क्षेत्रीय प्रशिक्षण संस्थान है वो हमारा कहाँ है? ये भुवनेश्वर में है। और जो हमारा ये दूसरा है पश्चिमी, पश्चिमी कहाँ है? पश्चिमी क्षेत्रीय प्रशिक्षण संस्थान है अजमेर में। तो ए गया तीन के साथ में और बी गया फर्स्ट के साथ में। अब यहाँ पे अब जो तीसरा है उत्तरी, उत्तरी जो क्षेत्रीय प्रशिक्षण संस्थान है ये है हमारा कहाँ है? एक सेकंड प्लीज, इसमें थोड़ा देखना पड़ेगा, इसमें नहीं, ये नहीं है, पूर्वी पश्चिमी हो जाएगा। और नेक्स्ट होगा हमारा, देखिए सिंपल सा आंसर ये है कि जैसे पूर्वी जो है क्षेत्रीय प्रशिक्षण संस्थान, तो पूर्वी तो हो गया हमारा भुवनेश्वर के साथ में, पश्चिमी जो है ये चला गया हमारा अजमेर के साथ में, ठीक है। और इसके बाद जो हमारा पूर्वोत्तर है, पूर्वोत्तर ये हमारा शिलोंग में है। तो कुल मिलाकर के ऑप्शन जो यहाँ पे ए है वह राइट हो जाएगा। केंद्रीय हिंदी संस्थान कहाँ स्थित है? केंद्रीय हिंदी संस्थान आपका आगरा में स्थित है। केंद्रीय हिंदी संस्थान आगरा में स्थित है। सेंट्रल इंस्टीट्यूट ऑफ इंग्लिश जो है यह हैदराबाद में स्थित है। सेवाकालीन शिक्षकों का प्रशिक्षण का जो प्रकार है उसमें जैसे पुनश्चर्या, पुनश्चर्या पाठ्यक्रम, कार्यशालाएं, विचार गोष्ठियाँ, ये सभी सेवाकालीन शिक्षकों का प्रशिक्षण के प्रकार के अंतर्गत आते हैं, इसलिए ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। अध्यापक शिक्षा से संबंधित समस्याएं या चुनौतियां क्या हो सकती हैं? तो वो एक तो शिक्षण विधियां संबंधी से समस्या हो सकती है, प्रदर्शनात्मक विद्यालयों का अभाव हो सकता है, स्वतंत्रता विहीन वातावरण हो सकता है, ऑप्शन डी राइट हो जाता है। शिक्षक शिक्षा में अलगाव की समस्या क्या है? तो इसमें एक तो समाज से अलगाव हो जाता है, विद्यालय जीवन से अलगाव हो जाता है, राष्ट्रीय जीवन से अलगाव, ये अध्यापक शिक्षा में अलगाव की समस्याएं हैं। उपरोक्त सभी ऑप्शंस यहाँ राइट हो जाते हैं। अगला प्रश्न है, अध्यापक शिक्षा की गुणात्मकता को प्रभावित करने वाले कारक हैं। तो वो एक तो प्रशिक्षण संस्थानों में मानकों के अनुसार अध्यापकों का न होना, कार्य कर रहे अध्यापकों की असंतोषजनक स्थितियां, ये क्या है? और दूसरा है अध्यापकों का अपने कर्तव्यों का निष्ठा से पालन न करना। ये शिक्षक शिक्षा की गुणात्मकता को प्रभावित करने वाले कारक हैं, इसलिए ऑप्शन जो डी रहेगा वह राइट हो जाएगा। इतनी बात क्लियर होती है, आगे बढ़ते हैं। प्रश्न है, अध्यापक शिक्षा की गुणवत्ता व मानक निर्धारण जो संस्था है वो कौन सी है? वह है आपकी एनसीटीई। माध्यमिक शिक्षा पर अध्यापक शिक्षा का उद्देश्य कौन सा है? तो शिक्षक शिक्षा का उद्देश्य शिक्षण कौशल, रुचि एवं दृष्टिकोण का विकास करना, कार्य अनुभव एवं व्यावहारिक ज्ञान देना, विशिष्ट विषयों के शिक्षण कौशल का विकास करना, ये माध्यमिक स्तर पर शिक्षक शिक्षा के उद्देश्य हैं, इसलिए ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। क्षेत्रीय प्रशिक्षण संस्थान कहाँ पर नहीं है? तो ये मुंबई में नहीं है, बाकी मैसूर, शिलोंग, भुवनेश्वर इन सभी जगह है। शिक्षण कार्य कर रहे अध्यापकों की शिक्षा को कहा जाता है, इनको सेवाकालीन शिक्षा कहा जाता है। राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद का जो प्रमुख है वो अध्यक्ष होता है। कौन होता है? इनका प्रमुख अध्यक्ष होता है। शिक्षा स्नातकोत्तर यानी कि एमएड कार्यक्रम की अवधि को निम्न में से कौन से वर्ष के विनियम यानी रेगुलेशन के द्वारा एनसीटीई ने दो वर्षों तक बढ़ा दिया है? तो वह 2014, ठीक है, जो 2014 वर्ष के विनियम के द्वारा इसको दो वर्षों तक बढ़ा दिया गया है। स्टेटमेंट है, कथन ए कहता है शिक्षकों को, शिक्षक को शिक्षा प्रणाली में मूलभूत सुधारों के केंद्र में होना चाहिए। तर्क कहता है कि शिक्षक राष्ट्र की अर्थव्यवस्था की अगली पीढ़ी को आकार देते हैं। तो इसमें क्या है, ए सही है परंतु आर गलत है। एक प्रभावी शिक्षक की पहचान करने में कौन से शिक्षक का व्यवहार मदद करता है? एक प्रभावी शिक्षक की पहचान करने में छात्र सीखने व समझने को सुनिश्चित करें, छात्र सीखने और समझने को सुनिश्चित करें, ये शिक्षक का व्यवहार जो है हेल्प करता है। आगे बढ़ते हैं, यानी कि इसमें बच्चे का अधिगम हो रहा हो, बच्चा सीख रहा हो। अगला है, एक प्रभावी शिक्षक के लक्षण होते हैं। एक प्रभावी शिक्षक का लक्षण होता है उसमें सकारात्मकता होती है, रचनात्मकता होती है, वो अनुकूलता होती है। ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। कौन संगठन मानता है कि शिक्षक शिक्षा में क्षमता, गुणवत्ता और पहुंच के लिए सबसे अधिक प्रभावशाली शक्ति बल है? तो वह यूनेस्को मानता है। ठीक है, कौन संगठन मानता है? यूनेस्को मानता है। शिक्षक से संबंधित समस्याएं हैं। शिक्षक से संबंधित समस्याएं, गुणवत्तापूर्ण शिक्षक की अत्यधिक कमी होना, खराब वेतन, खराब कार्यदशाएं, तो इसका इसमें जो ऑप्शन डी है आपका वह राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, उच्च शिक्षा में बनाए रखने के लिए यूजीसी का प्रयास है। यूजीसी का प्रयास है आईक्यूएसी के तहत, ऑप्शन सी राइट हो जाता है।
ठीक है, ऑप्शन सी राइट हो जाता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू कहता है लॉकडाउन के दौरान शिक्षकों के लिए यूजीसी द्वारा पहल की गई, तो इन्होंने ऑनलाइन विषय वस्तु प्रदान किया, फैकल्टी इंडक्शन प्रोग्राम चलाया, ऑनलाइन शिक्षा को बढ़ावा दिया। तो कुल मिलाकर के सभी जो है पहल की गई यूजीसी के माध्यम से। सेवारत शिक्षक को प्रशिक्षित किया जाता है तो पुनश्चर्या पाठ्यक्रम तथा अभिविन्यास पाठ्यक्रम के द्वारा जो है सेवारत शिक्षक को प्रशिक्षित किया जाता है। तो इसमें है कि किस विश्वविद्यालय ने सर्वप्रथम एमएड 1936 की शुरुआत की थी, तो वह है हमारा बम्बई विश्वविद्यालय। किस विश्वविद्यालय ने सर्वप्रथम B.Ed 1932 की शुरुआत की थी, वह है आंध्रा विश्वविद्यालय। गुणवत्ता आंदोलन का पिता किसे कहा जाता है? गुणवत्ता आंदोलन का पिता ई डेमिंग को कहा जाता है, ई डेमिंग को कहा जाता है। शिक्षण प्रतिमान का कौन सा तत्व शिक्षक छात्र संबंध से संबंधित है? तो वह सामाजिक प्रणाली हो जाएगा। शिक्षकों के प्रदर्शन मूल्यांकन का उद्देश्य है पेशेवर अधिगम और विकास को बढ़ावा देना। उच्च शैक्षिक स्तर पर शिक्षकों के मूल्यांकन यानी कि प्रदर्शन के लिए यूजीसी ने किस प्रणाली का निर्माण किया? तो इन्होंने पीबीएस प्रणाली का निर्माण किया। शिक्षक कक्षा के एक शोधकर्ता के लिए निम्न में से कौन सा कौशल सबसे महत्वपूर्ण है? तो इसमें कड़ी मेहनत करने की क्षमता का विकास करना, ठीक है, यह स्किल। ई आर आई सी का पूरा नाम क्या है? ई आर आई सी का पूरा नाम एजुकेशन रिसोर्स इंफॉर्मेशन सेंटर है। समग्र शिक्षक शिक्षा कार्यक्रम प्रदान किया क्षेत्रीय संस्था, क्षेत्रीय संस्था की शिक्षा ने समग्र शिक्षक शिक्षा कार्यक्रम प्रदान किया। शिक्षक शिक्षा तथा संसाधन प्रबंध की विकासशील देश में समस्या, उच्च संस्था नेतृत्व में भाग लेना है, अपर्याप्त वित्त है, राजनीतिक अव्यवस्था है। तो कुल मिलाकर के यहाँ पे ऑप्शन डी राइट हो जाता है। किसने शिक्षक को जलते हुए दीपक की तरह कहा है? तो प्रोफेसर यशपाल ने शिक्षक को जलते हुए दीपक की तरह कहा है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने है। प्रश्न है, एक शिक्षक की भूमिका है शिक्षार्थियों को प्रेरित करे, शिक्षित करे, मूल्यांकन करे। ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। शिक्षक शिक्षा के सिद्धांत क्या हैं? इसमें सीखने का सिद्धांत, प्रेरणा का सिद्धांत, रुचि का सिद्धांत, ये सभी, ये सभी शिक्षक शिक्षा के सिद्धांत हैं। राष्ट्रीय शिक्षक शिक्षा रूपरेखा 2021 का प्रस्तावित नाम है शिक्षक, शिक्षक शिक्षा के लिए राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा एनसीएफटी 2021। आगे बढ़ेंगे तो नेक्स्ट प्रश्न हमें मिलेगा, शिक्षक शिक्षा की प्रमुख समस्याएं क्या हैं? शिक्षक शिक्षा की प्रमुख समस्या है विविध स्तरीय प्रशिक्षण में संपर्क न होना, अध्यापक प्रशिक्षण का जीवन से सह संबंधित न होना, प्रशिक्षण पाठ्यक्रमों में संकीर्णता होना। ये सभी शिक्षक शिक्षा की प्रमुख समस्याएं हैं। उपरोक्त सभी ऑप्शन राइट हो जाएगा। एक शिक्षक के लिए सबसे महत्वपूर्ण क्या है? एक शिक्षक के लिए सबसे महत्वपूर्ण है छात्रों की कठिनाइयों को दूर करना। शिक्षक प्रशिक्षण क्यों आवश्यक है? शिक्षक प्रशिक्षण इसलिए आवश्यक है। एक तो स्वयं को व्यक्त करने की कला है, कक्षा प्रबंध कौशल के लिए भी जरूरी है। प्रशिक्षण सत्र स्कूल प्रबंधन और स्कूल संगठन के तरीकों के नियमितीकरण को भी समझने में मदद करता है। यहाँ पे ऑप्शन जो डी है वह राइट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। अगला क्वेश्चन कहता है दूरस्थ शिक्षा के अन्य नाम क्या हैं? दूरस्थ शिक्षा को हम पत्राचार शिक्षा, स्वतंत्र अध्ययन, द्वार पर शिक्षा, ये सभी नाम इसको देते हैं। दूरस्थ शिक्षा एक प्रकार से अनौपचारिक शिक्षा है। दूरस्थ शिक्षा एक प्रकार से अनौपचारिक शिक्षा है। दूरस्थ शिक्षा में शिक्षण अधिगम प्रक्रिया जो है वह विद्यार्थी की अपनी गति के अनुसार संचालित होती है, विद्यार्थी की सुविधा के अनुसार चलती है, विद्यार्थी के प्राप्त समय के अनुसार चलती है। कुल मिलाकर ऑप्शन नंबर जो डी है वह राइट हो जाता है। परिभाषा है दूरस्थ शिक्षा का अर्थ उस शिक्षण अधिगम प्रक्रिया से है जिसमें स्थान और समय के आयाम शिक्षण अधिगम के बीच हस्तक्षेप करते हैं। ये परिभाषा मालकम आदि सेशिया ने दी है। मालकम आदि सेशिया ने दी है। दूरस्थ शिक्षा कार्यक्रम को गाइडेड डाइडैक्टिक कम्युनिकेशन की संज्ञा जो है वो किसने दी? ये संज्ञा होल्मबर्ग ने दी है। मूरे के अकॉर्डिंग दूरस्थ शिक्षण के आयाम हैं। मूरे के अकॉर्डिंग दूरस्थ शिक्षा के आयाम, एक तो आपका पत्राचार पाठ्यक्रम यानी कि शिक्षण व्यवहार अधिगम व्यवहार से पृथक रहता है, और भू भूखाभिमुख शिक्षण जो अभिमा जो शिक्षण प्रणाली का अंग है, ये एक संपर्क कार्यक्रम है। शिक्षण अधिगम के लिए अन्य माध्यमों का प्रयोग जो ऑडियो वीडियो कंप्यूटर एटसेट्रा के अंतर्गत आता है। कुल मिलाकर ऑप्शन नंबर जो डी है वह राइट हो जाता है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट प्रश्न है, किसने अपनी परिभाषा में स्व अध्ययन और शैक्षिक संप्रेषण के लिए विभिन्न साधनों के दूरस्थ शिक्षा के पक्षों को उद्धृत किया है? वह है दोहमैन। दूरस्थ शिक्षा वह शिक्षा है जिसमें शिक्षक अथवा शैक्षिक संस्थान तथा विद्यार्थी के मध्य मुख्य रूप से दूर का संबंध होता है, चाहे वो शिक्षा किसी की किसी भी विषय की हो तथा उसमें किसी भी संप्रेषण माध्यम का प्रयोग किया गया हो। किसने कहा? ये बात इग्नू कहता है, यानी कि Indira Gandhi National Open University. दूरस्थ शिक्षा की विशेषता यह है कि यह विद्यार्थी केंद्रित है, एक जन शिक्षा पद्धति है, कम खर्चीली है। ऑप्शन डी इसमें राइट हो जाता है। इग्नू की स्थापना भैया कब हुई थी? इग्नू की जो स्थापना है वह 20 सितंबर 1925 में हुई थी। कब हुई थी? 1985 में। पचासी, पच्चीस बोल रहे हैं, पचासी है।
ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, दूरस्थ शिक्षा में प्रयुक्त होने वाला माध्यम कौन सा है? तो इसमें मुद्रित हो गया, अमुद्रित है, आईसीटी है, तो इन, अ, कुल मिलाकर के उपरोक्त सभी जो हैं ये इसमें होने वाले दूरस्थ शिक्षा में प्रयुक्त होने वाले माध्यम हैं। अनुदेशनात्मक प्रणाली के अंग कौन है? टीवी प्रसारण, मुखाभिमुख परामर्श सत्र, इंटरनेट आधारित कार्यनीति, ये सभी अनुदेशनात्मक प्रणाली के अंग हैं। दूरस्थ शिक्षा की सीमाएं क्या हैं? प्रयोगात्मक कार्य की अवहेलना, व्यक्तिगत संपर्क की अवधि बहुत कम होती है, अध्ययन केंद्रों की सीमित उपलब्धता है, ये सभी दूरस्थ शिक्षा के दोष या फिर उसकी, अ, क्या है, उसकी सीमाएं हैं। एनआईओएस की स्थापना 1989 में हुई थी। एनआईओएस जो है यह एक स्वायत्त संगठन है। ओडीएल का मतलब ओपन डिस्टेंस लर्निंग होता है। राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय शिक्षा संस्थान के शैक्षिक कार्यक्रम आपके मुक्त बुनियादी शिक्षा कार्यक्रम, व्यावसायिक शिक्षा, माध्यमिक, उच्च माध्यमिक शिक्षा, ये कुल मिलाकर के ऑप्शन डी राइट हो गया। मुक्त विश्वविद्यालय की संकल्पना किसने दी? हेराल्ड विल्सन ने दी। भारत में मुक्त विश्वविद्यालय की स्थापना हेतु सुझाव किस समिति ने दिया? तो वह हमारी माधुरी शाह समिति 1982 है। ठीक है, अगला प्रश्न, भारत में प्रथम मुक्त विश्वविद्यालय की स्थापना कहाँ हुई थी? हैदराबाद में हुई थी। इग्नू का संगठनात्मक ढांचा में शामिल है, तो इसमें आपका प्रबंध निकाय, योजना परिषद, विद्या परिषद सभी शामिल हैं। दूरस्थ शिक्षा का उद्देश्य है ज्ञान प्राप्ति के इच्छुक व्यक्तियों को शिक्षा के अवसर उपलब्ध कराना, कम खर्च में उत्तम शिक्षा प्रदान करना, रोजगार में लगे व्यक्तियों को शिक्षा प्राप्त करने के अवसर उपलब्ध कराना। कुल मिलाकर के ऑप्शन नंबर जो डी है वह राइट हो जाता है। भारत का राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय कौन सा है? भारत का राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय जो है वह इग्नू है, Indira Gandhi National Open University, option A is the right one. IGNOU की क्रेडिट पद्धति, शिक्षण पद्धति में एक क्रेडिट में शिक्षण अवधि का जो समय है वो 30 घंटे है। स्वतंत्रता के बाद भारत में उच्च शिक्षा के लिए दूरस्थ शिक्षा विकासवाद का उदाहरण है। दूरस्थ शिक्षा विकासवाद का उदाहरण है। भारत में पत्राचार शिक्षा शुरू करने का श्रेय के एल श्रीमाली को जाता है। इग्नू द्वारा शुरू किया गया पहला शैक्षिक चैनल ज्ञान दर्शन है। कौन सा है? ज्ञान दर्शन है। कौन सा विश्वविद्यालय भारत में आईसीटी आधारित शिक्षण अधिगम में अग्रणी है? तो वह इग्नू है। पीपुल्स, पीपुल्स यूनिवर्सिटी के नाम से कौन सा विद-, अ, कौन सा विश्वविद्यालय प्रचलित है? वह इग्नू है। 2013 में किस परिषद को भंग कर दिया गया? दूरस्थ शिक्षा परिषद डीईसी को भंग कर दिया गया। अगला प्रश्न कहता है दिए गए कथनों में सही विकल्प छांटिए। स्टेटमेंट फर्स्ट है कि भारत में दूरस्थ शिक्षा ने औपचारिक शिक्षा को प्रतिस्थापित कर दिया है। दूसरा है दूरस्थ शिक्षा की लागत को कम करती है। अब इसमें क्या है कि कथन एक तो असत्य है लेकिन दूसरा जो है वह सत्य है। Option D is the right one over here. आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, भारतीय परिस्थिति में दूरस्थ शिक्षण संस्थान ज्यादातर किस रूप में काम कर रहे हैं? तो ये ज्यादातर दोहरी प्रणाली संस्थान के रूप में काम कर रहे हैं। मुक्त दूरस्थ शिक्षा कोर्स को मान्यता प्रदान करने का नियामक प्राधिकार निम्न में से किसके पास है? डीईबी के पास में है, यानी कि दूरस्थ शिक्षा ब्यूरो। दूरस्थ शिक्षा ब्यूरो की स्थापना कब की गई? इसकी स्थापना 2012 में की गई थी। दूरस्थ शिक्षा अधिगम, सॉरी दूरस्थ अधिगम की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता यह है कि यह शिक्षण वहां होता है जहां क्या होता है, छात्र अपने स्वयं के अधिगम का भार लेते हैं। नहीं, क्या होता है, अगले ऑप्शन क्या है, जहां शिक्षक और छात्र अलग-अलग समय पर इस अलग-अलग समय और स्थान पर होते हैं, उनके लिए हेल्पफुल होता है। ऑप्शन डी राइट हो गया। दूरस्थ शिक्षा का प्रारंभिक तरीका क्या था? इसमें पत्राचार के माध्यम से शिक्षा, ये इसका प्रारंभिक तरीका था। मुक्त दूरस्थ शिक्षा, ओपन डिस्टेंस लर्निंग और ऑनलाइन कार्यक्रमों का उद्देश्य होता है उच्च शिक्षा को अधिक सुलभ बनाना, सकल नामांकन अनुपात में वृद्धि करना, आजीवन अधिगम के अवसर प्रदान करना। कुल मिलाकर के ऑप्शन नंबर डी जो है वो यहाँ पे राइट हो जाता है। अगला प्रश्न आपके सामने है, दूरवर्ती शिक्षा प्रकार में अनुदेशनात्मक संवाद क्या होता है? अनुदेशनात्मक संवाद जो है यह संरचित और संवादात्मक होता है। भारत में दूरस्थ शिक्षा का प्रारंभ कब हुआ था? 1962 में। दूरस्थ शिक्षा का जनक किसे माना जाता है? आइजक पिटमैन को दूरस्थ शिक्षा का जनक माना जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है आपके सामने, चैप्टर सेवन है, तकनीकी एवं व्यावसायिक शिक्षा का अर्थ होता है वह शिक्षा जो व्यक्ति को किसी कार्य या व्यवसाय में कुशल बनाती है, वह शिक्षा जो व्यक्ति को जीविकोपार्जन के लिए प्रशिक्षण देती है, वह शिक्षा जो व्यक्ति में व्यावसायिक चेतना जागृत करती है, यह तकनीकी और व्यावसायिक शिक्षा कहलाती है। अगला प्रश्न है, परिभाषा है, व्यावसायिक शिक्षा वो प्रक्रिया है जो पुरुषों एवं स्त्रियों को व्यावसायिक भावना के साथ परिश्रम एवं उत्तरदायी सेवा के लिए तैयार करती है। किसने दी है यह परिभाषा? राधाकृष्णन आयोग ने दी है। किसने? राधाकृष्णन आयोग ने दी है। व्यावसायिक शिक्षा का उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य है व्यक्ति और राष्ट्र का आर्थिक विकास करना, व्यक्तियों के जीवन को के स्तर को ऊंचा करना, बेरोजगारों की समस्या का समाधान करना। कुल मिलाकर ऑप्शन नंबर डी जो है वह राइट हो जाता है। अगला प्रश्न है, अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा समिति यानी कि ए आई सी टी ई की स्थापना कब हुई? इसकी स्थापना 30 नवंबर 1945 को हुई थी। तकनीकी शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए उद्योगों पर उद्योग कर लगाने की बात कही है, तो ये बात मुदालियर आयोग ने कही है। ए आई सी टी ई जो है वह एक संवैधानिक निकाय है। कैसा? संवैधानिक निकाय है। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन आईएलओ का जो मुख्यालय है वह कहाँ स्थित है? जेनेवा में स्थित है। अंतर्राष्ट्रीय श्रम दिवस यानी कि मजदूर दिवस कब मनाया जाता है? तो ये जो है एक मई को मनाया जाता है। तकनीकी और व्यावसायिक शिक्षा की प्रमुख समस्या क्या है? इसकी प्रमुख समस्या है एक तो शारीरिक श्रम के प्रति अनुचित दृष्टिकोण है, दोषपूर्ण पाठ्यक्रम है, व्यावहारिक प्रशिक्षण की अपेक्षा सैद्धांतिक शिक्षा पर बल दिया गया है। कुल मिलाकर ऑप्शन नंबर जो डी है वह राइट हो जाता है। हम बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। अगला क्वेश्चन कहता है एनईपी 2020 के अकॉर्डिंग विद्यालय और उच्चतर शिक्षा प्रणाली के माध्यम से कम से कम 50% छात्रों को व्यावसायिक शिक्षा दी जाएगी। तो ये आपका जो इसमें है 2035 तक, ऑप्शन सी राइट हो गया। तकनीकी एवं व्यावसायिक शिक्षा में सहयोग प्रदान करने वाली जो संस्थाएं हैं वो आपकी ए आई सी टी ई और सी एस I R, ये दोनों ही संस्थाएं हैं, ऑप्शन सी राइट हो जाता है। ए आई सी टी ई के क्षेत्रीय कार्यालयों की जो संख्या है वह 8 है। ए आई सी टी ई का जो मुख्यालय है वो नई दिल्ली में है। सी एस I R की स्थापना का वर्ष 1942 है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न है उत्तर प्रदेश राज्य तकनीकी शिक्षा और प्रशिक्षण बोर्ड की स्थापना किस वर्ष में की गई? 1958 में। यूपी राज्य तकनीकी शिक्षा और प्रशिक्षण बोर्ड में सदस्यों की संख्या एक अध्यक्ष, एक उपाध्यक्ष और 40 सदस्य होते हैं। ऑप्शन बी राइट हो गया। इन निम्न में से कौन सा संगठन भारत में तकनीकी और प्रबंधन शिक्षा की गुणवत्ता को देखता है? वह ए आई सी टी ई है। अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद को किस वर्ष संसद के अधिनियम के द्वारा सांविधिक निकाय के रूप में स्थापित किया गया? इसको उन्नीस सौ सत्तासी में जो है कि सांविधिक निकाय के रूप में स्थापित किया गया था। अगला प्रश्न है किसकी गुणवत्ता बढ़ाने के लिए एम एच आर डी के द्वारा 2003 में national programme for technology enhancement learning enhancement learning की शुरुआत की गई थी? तो वह इंजीनियरिंग की शिक्षा, ठीक है, इंजीनियरिंग की शिक्षा, ऑप्शन सी राइट हो जाता है। भारत में अभियांत्रिकी शिक्षा और अनुसंधान के लिए सर्वोच्च संस्थान कौन सा है? तो वह आई आई टीज है। निम्न में से कौन सा व्यावसायिक पाठ्यक्रम नहीं है? तो इसमें जो ललित कला है ये व्यावसायिक पाठ्यक्रम नहीं है, बाकी सभी व्यावसायिक पाठ्यक्रम हैं। अगला प्रश्न कहता है निम्न में से कौन सा तरीका छात्रों को व्यावसायिक कौशल सिखाने के लिए सबसे उपयुक्त होगा? तो वह है प्रयोग, ठीक है। अखिल भारतीय रैंकिंग 2020 में किस शैक्षणिक संस्थान को सर्वश्रेष्ठ घोषित किया गया? वह है आईटीआई मद्रास। भारत में शिक्षा के व्यवसायीकरण की सिफारिश सबसे पहले कोठारी आयोग ने की थी। किसने की थी? कोठारी आयोग ने की थी। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने है एनसीईआरटी एनसीईआरटी का मुख्य कार्य है शिक्षा एवं समाज कल्याण मंत्रालय को विशेषकर स्कूली शिक्षा के संबंध में सलाह देने और नीति निर्धारण में मदद करने का। ठीक है, निम्नलिखित में से किस संगठन में ईआरआईसी एक इकाई है? तो यह एनसीईआरटी संगठन में ईआरआईसी एक क्या है, इकाई है। एनसीईआरटी के कितने क्षेत्रीय शिक्षा संस्थान हैं? तो इसके पांच क्षेत्रीय शिक्षा संस्थान हैं। एनसीईआरटी का नवीनतम क्षेत्रीय शिक्षा संस्थान जो है वह शिलोंग है। एनसीईआरटी की मुख्य जिम्मेदारियां हैं अनुसंधान और विकास करना, सेवाकाल एवं सेवा पूर्व प्रशिक्षण देना, विस्तार और प्रयास करना। कुल मिलाकर ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय संगठन की स्थापना से संबंधित सही कालक्रम का प्रतिनिधित्व करता है? वह है एनसीईआरटी, भारतीय उन्नत अध्ययन संस्थान, इग्नू और फिर NCTE. Option A is the right one over here. NCERT का अध्यक्ष कौन होता है? केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री एनसीईआरटी का अध्यक्ष होता है। एनसीईआरटी की सहायक संस्थाएं कौन कौन सी हैं? तो इसमें C I E T, N I E, P double S C I B E, ये सभी जो है एनसीईआरटी की सहायक संस्थाएं मानी जाती हैं। एनसीईआरटी का प्रमुख कार्य है स्कूली शिक्षा का। भारतीय शिक्षा के शब्दकोश और विश्वकोश की अवधारणा को विकसित करना डैश के कार्यों में से एक है, तो यह एनसीईआरटी के कार्यों में से एक है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न आपके सामने है। प्रश्न कहता है, देखिए इसको मैच कर लेते हैं। एनसीईआरटी की स्थापना कब हुई? एनसीईआरटी की स्थापना 1961 में हुई, ठीक है। और इग्नू की स्थापना कब हुई? इग्नू की स्थापना 1985 में हुई थी। 1985 ऑप्शन ही नहीं है, मान लो यहाँ पे लिखा है वन नाइन एट फाइव, ठीक है, तो ये भी आपको ध्यान देना है, कई मिस्टेक भी होती हैं। तो इग्नू की स्थापना हुई थी 1985 में और एनसीटीई की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ पंचानबे में और एनईपी 2020 की स्थापना 2020 में हुई। तो इसके अकॉर्डिंग अगर हम जाना चाहें तो ए के साथ में टू चला जाएगा, बी के साथ में थर्ड चला जाएगा अगर हम इसको उन्नीस सौ पचासी माने तो, सी के साथ में वन चला जाएगा, वन चला जाएगा, डी के साथ में फोर चला जाएगा। एक इसके अकॉर्डिंग ऑप्शन ए राइट हो जाएगा, ठीक है। निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में एनसीईआरटी मनोविज्ञान का प्रयोग कर रहा है? तो यह पाठ्यपुस्तकों के निर्माण में जो एनसीईआरटी है वो साइकोलॉजी का प्रयोग कर रहा है। एनसीईआरटी के अनुसार स्कूल प्रशासक के लिए प्रथम और सबसे महत्वपूर्ण गुणवत्ता क्या है? तो वह है नेतृत्वता, यानी कि लीडरशिप। आगे बढ़ते हैं, एनसीईआरटी का प्रतीक चिन्ह जो है वो एक दूसरे से लिपटे हुए तीन हंस। एनसीईआरटी के प्रतीक चिन्ह इस संस्था के तीन महत्वपूर्ण कार्यों को दर्शाते हैं। निम्न में से कौन सा नहीं है? तो वो भर्ती को नहीं दर्शाते, बाकी प्रशिक्षण, अनुसंधान, विकास, विस्तार इन सभी को रिप्रेजेंट करते हैं। राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे में बना था। एनसीटीई का उत्तर क्षेत्रीय कार्यालय जयपुर में स्थित है। अगला प्रश्न है, एनसीटीई के क्षेत्रीय कार्यालयों की कुल संख्या जो है वह चार है। सही मिलान की अगर बात करें तो इसमें हो जाएगा एक तो एनसीटी जो है इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है, दूसरा एनसीटी पश्चिमी क्षेत्रीय मुख्यालय भोपाल में है, तीसरी अगर हम बात करें तो एनसीटी दक्षिण क्षेत्रीय मुख्यालय बेंगलुरु यानी कि कर्नाटक में है। ओके, तो इसमें ऑप्शन जो बी है वह राइट हो जाएगा। एनसीटीई का प्रमुख जो होता है वह अध्यक्ष होता है। एनसीटी का प्रमुख कौन होता है? उसका अध्यक्ष। शिक्षा निर्धारण एमएड कार्यक्रम की अवधि एनसीटी ने किस वर्ष दो वर्षों के लिए किया है? किस वर्ष दो वर्षों के लिए किया है? तो अभी ये क्वेश्चन पीछे भी आया था, तो वर्ष 2014 में इन्होंने क्या किया है, दो वर्षों के लिए कर दिया है। निम्नलिखित में से कौन सा संगठन मुख्य रूप से शिक्षक शिक्षा के नीति निर्माण और गुणवत्ता नियंत्रण विकल्प से जुड़े हैं? तो वह एनसीटीई हो जाएगा। राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद जो है यह भारत सरकार का एक संवैधानिक निकाय है। निम्न में से कौन सी पत्रिका एनसीटीई द्वारा प्रकाशित होने वाली एक अंतर्राष्ट्रीय पत्रिका है? तो वह है Indian Journal of Teacher Education. Option C is the right one over here. NCTE का व्योम वाक्य क्या है? एनसीटीई का जो व्योम वाक्य की यहाँ पे बात हो रही है वह है गुरु गुरुतमो धाम। आईक्यूएसी क्या है? आईक्यूएसी जो है यह आंतरिक गुणवत्ता आश्वासन प्रकोष्ठ तथा नैक के अंतर्गत एक समिति समिति आती है, तो ये वही दोनों हैं। इसका मतलब ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। नैक नैक ग्रेडिंग क्या है? नैक ग्रेडिंग जो है यह उच्च शिक्षण संस्थानों को मान्यता प्रदान करना नैक ग्रेडिंग कहलाता है। ऑप्शन बी राइट हो जाएगा, डी राइट हो जाएगा। राष्ट्रीय मूल्यांकन और प्रत्यायन परिषद यानी कि नैक के बारे में कौन सा कथन सही है? तो यह एक स्वायत्त संस्था है NAAC, N double A C. NAAC द्वारा मूल्यांकन एवं प्रत्यायन में जिन बिंदुओं को ध्यान में रखा जाता है वो क्या है? जिन बिंदुओं को ध्यान में रखा जाता है वे एक तो शिक्षण अधिगम और मूल्यांकन हो गया, दूसरा नवाचार है, छात्र सहायता प्रगति है, कुल मिलाकर इन सभी को ध्यान में रखा जाता है। न्यूपा क्या है? न्यूपा एक वित्त पोषित विश्वविद्यालय है। न्यूपा के अंतर्गत डाइज क्या है? डाइज का मतलब district information system for education है। राष्ट्रीय शैक्षिक आयोजना एवं प्रशासन विश्वविद्यालय के केंद्र जो हैं वो दो हैं। कितने केंद्र हैं? दो केंद्र हैं। आगे बढ़ते हैं। प्रश्न है न्यूपा की स्थापना कब हुई? न्यूका न्यूपा की स्थापना उन्नीस सौ बासठ में हुई थी। न्यूपा की स्थापना उन्नीस सौ बासठ में। न्यूपा की स्थापना में किस संस्था का महत्वपूर्ण योगदान है? यूनेस्को का। एजुकेशनल प्लानिंग एंड एडमिनिस्ट्रेशन त्रैमासिक पत्रिका का प्रकाशन किस संस्था के द्वारा किया जाता है? न्यूपा के द्वारा। विद्यालय शिक्षा सुधार हेतु राज्य स्तर पर स्थापित संस्था जो है वह एससीईआरटी है। एससीईआरटी का संगठन कितने स्तरों में होता है? तीन स्तरों में होता है। एससीईआरटी के अगर सहयोगी संस्थाओं की बात करें तो इसमें आपकी जैसे राज्य शिक्षा संस्थान है, राज्य आंग्ल भाषा शिक्षण संस्थान है, मनोविज्ञानशाला, ये सभी संस्थाएं इसमें इंक्लूड हो जाती हैं। राज्य आंग्ल भाषा शिक्षण संस्थान का मुख्यालय कहाँ है? प्रयागराज में है। राज्य हिंदी शिक्षा संस्थान का मुख्यालय कहाँ स्थित है? वाराणसी में है। मनोविज्ञानशाला और निर्देशन विभाग कहाँ स्थित है? तो ये भी आपका कहाँ है? ये लखनऊ में है। कहाँ नहीं सॉरी, ये प्रयागराज में है। Prayagraj, option A is the right one over here. SCERT में प्रशासन का सबसे बड़ा जो अधिकारी होता है वह परिषद निदेशक होता है। डाइट की स्थापना क्यों की गई भाई? तो प्राथमिक शिक्षा की गुणवत्ता संवर्धन के लिए डाइट की स्थापना की गई। डाइट की स्थापना किस शिक्षा नीति के तहत हुई थी? एनईपी 1986 के तहत हुई थी। डाइट का मुख्य काम होता है सेवा पूर्व प्रशिक्षण देना, सेवारत शिक्षकों के लिए प्रशिक्षण और प्रौढ़ शिक्षा कार्यक्रम। कुल मिलाकर के ऑप्शन नंबर जो डी है यानी उपरोक्त सभी राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न, सीआरसी बीआरसी का संबंध किससे था? इसका संबंध डाइट से है। और निम्न में से किस संस्थान को जनपद स्तर पर प्राथमिक और बुनियादी विद्यालयों के सेवारत शिक्षकों की जिम्मेदारी सौंपी गई है? तो वह जो है न्यूपा वह संस्थान है। डाइट योजना कब शुरू की गई? डाइट की जो योजना है 1987 में शुरू हुई। जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्था के कितने भाग हैं? तो इसके जो भाग हैं वो 8 भाग हैं। अगला प्रश्न, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 के अंतर्गत शिक्षा में गुणात्मक अभिवृद्धि हेतु किसकी स्थापना हुई? तो इसमें जैसे डाइट है, सीटीई है, आईएएसई है, कुल मिलाकर के इन सभी की स्थापना हुई। ऑप्शन डी राइट हो जाता है। नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने है, सार्वभौमिकरण शब्द का पर्याय नहीं है। सार्वभौमिकरण शब्द का पर्यायवाची व्यक्तिकरण नहीं है। बाकी सार्वजनिकरण, सर्वव्यापीकरण, लोकव्यापीकरण, ये तीनों ही सार्वभौमिकरण शब्द के पर्यायवाची हैं। राज्य संविधान के क्रियान्वित किए जाने किए जाने के समय से 10 वर्ष के अंतर्गत 14 वर्ष तक के सभी बालकों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा की व्यवस्था करेगा। ये जो वर्णन है वह आर्टिकल 45 में है। प्रारंभिक शिक्षा के सार्वभौमिकरण के संदर्भ में अनिवार्य शिक्षा सबके लिए होगी, चाहे वो किसी भी जाति, रंग, धर्म, लिंग, स्थान तथा वर्ण का हो। किस अनुच्छेद का अंश है? तो यह आर्टिकल 15 का है। प्राथमिक शिक्षा का सार्वभौमिकरण का पर्याय है सुविधाओं का सार्वभौमिकरण होगा, नामांकन का सार्वभौमिकरण होगा, स्थायित्व का सार्वभौमिकरण होगा। इस तरीके से ऑप्शन जो डी है वह राइट हो जाता है। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट प्रश्न आपको मिलता है, शिक्षा के सार्वभौमिकरण की प्रमुख चुनौतियां हैं। एक तो प्राथमिक विद्यालयों की अपर्याप्त उपलब्धता है, भारत की भौगोलिक विविधता का भी फर्क पड़ता है, बढ़ती हुई जनसंख्या और भ्रष्टाचार का भी इस पर गहरा असर देखने को मिलता है। तो ऑप्शन जो डी है वह राइट हो जाएगा।
प्रारंभिक शिक्षा के सार्वभौमिकरण में किए गए सरकारी प्रयासों में शामिल है, तो इसमें आपका ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड है, एनएलएम है, बीईपी है, ये सभी इसमें शामिल हैं। छियासी में संविधान संशोधन से संबंधित तथ्य इसमें एक तो आपका 2002 में जो लागू हुआ ये तथ्य है, ये 2002 में लागू हुआ। दूसरा इसमें यह जो छियासीवां संविधान संशोधन है, राज्य इसमें राज्य 6 से 14 वर्ष तक आयु के सभी बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा प्रदान करेगा। इस तरीके से ऑप्शन सी राइट हो जाता है। छियासीवें संविधान संशोधन की सिफारिश किस समिति ने की थी? तापस मजूमदार समिति 1999 ने की थी। डीपीईपी जो कार्यक्रम है वो 1994 में चलाया गया, 1994 में। जनशाला कार्यक्रम भारत सरकार द्वारा किन एजेंसियों के सहयोग से संचालित है? तो ये आपका यूएनडीपी, यूनिसेफ, यूनेस्को, इन सभी एजेंसियों के सहयोग से यह संचालित है या यूं कहें कि चलता है। क्वेश्चन है कि जनशाला कार्यक्रम भारत सरकार द्वारा किन एजेंसियों के सहयोग से संचालित है? तो ये हाँ, इसमें तो हो ही गया डी। प्रश्न है कि स्कूल रेडियन स्कूल रेडीनेस क्या है? स्कूल रेडीनेस का मतलब होता है बच्चे की व्यक्तिगत तैयारी, शैक्षिक तैयारी, संज्ञानात्मक कौशलों का विकास। तो इस तरीके से ऑप्शन डी राइट हो जाता है। NLM national literacy mission का शुभारंभ 5 मई 1988 को हुआ था। मीना मंच कार्यक्रम जो है इसका संबंध NPEGEL से है। वंचित या पिछड़ी बालिकाओं हेतु साक्षरता संबंधी जो कार्यक्रम है वो आपके KGBV हो गया, NPEGL हो गया, महिला समाख्या योजना हो गया, ये सभी जो है वंचित या पिछड़ी बालिकाओं के लिए साक्षरता संबंधित कार्यक्रम है। ऑप्शन डी राइट हो जाता है। स्कूल चलो अभियान 1996 में शुरू किया गया। सर्व शिक्षा अभियान की जो शुरुआत है 2001 में हुई। कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय योजना की शुरुआत 2004 में हुई। प्रारंभिक शिक्षा में नामांकन बढ़ाने हेतु एमडीएम जो है वह 15 अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे से लागू हुआ। शिक्षा का अधिकार अधिनियम आरटीई कब लागू हुआ? तो यह 2010 से लागू होता है। कब लागू हुआ? 2010 से लागू हुआ। अगला प्रश्न है, शिक्षा गारंटी योजना तथा वैकल्पिक और नवोन्मेषी शिक्षा नाम से किसे जाना जाता है? औपचारिक शिक्षा कार्यक्रम को इस नाम से जाना जाता है। यहाँ तक बात क्लियर होती है। नेक्स्ट प्रश्न है, शिक्षा अलंकारिक नहीं बल्कि उपयोगी होनी चाहिए। उक्त उक्त जो कथन है हमारा, यह कोठारी आयोग और शिक्षा को उत्पादकता से जोड़ने से संबंधित है, तो ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। शिक्षा के व्यवसायीकरण का अर्थ होता है शिक्षा को व्यावसायिक आधार प्रदान करना, छात्रों में किसी प्रकार का व्यावसायिक कौशल विकसित करना, शिक्षा केवल पुस्तकीय ना हो अपितु व्यवसायोन्मुखी होना, तो ये शिक्षा के व्यवसायीकरण के अर्थ को इंडिकेट करते हैं। Option D is the right one over here. शिक्षा बेरोजगारी के विरुद्ध एक प्रकार का बीमा होना चाहिए, किसने कहा? महात्मा गांधी का स्टेटमेंट है। माध्यमिक शिक्षा के व्यवसायीकरण में शिक्षक की भूमिका क्या है? तो इसमें शिक्षक की अपने विषय में एक विशेषज्ञता होनी चाहिए, विद्यार्थियों में अपेक्षित कौशल का विकास हो, शिक्षकों की व्यवसाय व श्रम में रुचि होनी चाहिए। तो ऑप्शन यहाँ पे डी राइट हो जाता है। माध्यमिक स्तर पर पाठ्यक्रम के विभिन्नीकरण तथा बहुउद्देशीय विद्यालयों की स्थापना का सुझाव किस आयोग ने दिया था? ये सुझाव माध्यमिक शिक्षा आयोग 1952-53 ने दिया था। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 की पुनर् पुनर्वीक्षण समिति एनपीईआरसी 1990 के जो अध्यक्ष थे वो कौन थे? आचार्य राम मूर्ति। कौन? आचार्य राम मूर्ति। आगे बढ़ेंगे। शिक्षा के व्यवसायीकरण का पर्याय क्या है? इसका पर्याय है एक तो कार्य अनुभव शिक्षा, दूसरा है समाज उपयोगी कार्य, तीसरा है रोजगार रोजगार परक शिक्षा। तो उपरोक्त सभी जो ऑप्शन है वह राइट हो जाता है। T R Y S E M क्या है? तो यह training and rural youth in self employment है। एन ई पी ट्वेंटी ट्वेंटी में व्यावसायिक शिक्षा संबंधित संस्तुतियां जो हैं वे एन सी आई वी ई का गठन और प्लस आपका एन सी क्यू एफ को विस्तारित करना एंड प्रत्येक बालक कम से कम एक व्यवसायिक कौशल को सीखेगा, ये सभी जो हैं रिकमेंडेशंस हैं इसमें। व्यावसायिक चेतना का संबंध किससे है भैया? व्यावसायिक चेतना का संबंध जो है वह किससे होता है? यह आपका एक तो शारीरिक श्रम के प्रति प्रेम और श्रद्धा होनी चाहिए, दूसरा आपका इसमें व्यावसायिक पाठ्यक्रमों में सैद्धांतिक की जगह व्यवहारिक पक्ष पर फोकस हो, छात्र छात्राओं को रोजगार के लिए प्रोत्साहन। उपरोक्त सभी इसमें ऑप्शंस जो है वह सही नजर आ रहे हैं। व्यवसायीकरण की आवश्यकता जो है यह बेरोजगारी को दूर करने के लिए व्यवसायीकरण की आवश्यकता है, व्यक्ति को स्वावलंबी बनाने के लिए व्यवसायीकरण की आवश्यकता है, देश के आर्थिक विकास के लिए भी व्यवसायीकरण जरूरी है। तो यहाँ तक ऑप्शन जो डी है वह राइट हो जाता है। National committee for the integration of vocational education की स्थापना का सुझाव किसने दिया? संशोधित राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ बानवे ने। भारतीय देश की गंभीर समस्या शिक्षित बेरोजगारी का समाधान है। तो यह शिक्षा का व्यवसायीकरण हो गया, शिक्षा को व्यक्ति को स्वावलंबी बनाना, श्रम के प्रति आदर भाव विकसित करना, इन सभी का इन ये जो गंभीर समस्याएं हैं शिक्षित बेरोजगारी का ये समाधान है। ऑप्शन डी राइट हो जाता है। हम आगे बढ़ते हैं।
अगला प्रश्न आपके सामने है, क्वेश्चन कहता है निम्नलिखित में से किस पर ताराचंद समिति ने सिफारिशें प्रदान की? किस पर ताराचंद समिति ने प्रश्न जो है कि सिफारिशें प्रदान की? तो वह है माध्यमिक शिक्षा। क्या है? माध्यमिक शिक्षा। राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान आर एम एस ए किस वर्ष शुरू किया गया था? आर एम एस ए आपका 2009 में शुरू किया गया था। आचार्य राममूर्ति समिति किसके प्रधानमंत्रित्व वाली भारत सरकार में गठित की गई थी? उसमें कौन थे? विश्वनाथ प्रताप सिंह। कौन से? विश्वनाथ प्रताप सिंह। माध्यमिक शिक्षा का व्यवसायीकरण 1988 में शुरू हुआ। 1988 में शुरू हुआ। भारत में शिक्षा का माध्यमिक स्तर क्या है? विद्यालय स्तर पर इसका जो द्वितीय स्तर है। भारत में माध्यमिक शिक्षा की जो अवधि है वो 4 वर्ष है। व्यावसायीकृत शिक्षा का लाभ क्या है? शिक्षा और काम तथा जीवन में एकीकरण करना, राष्ट्रीय आय को बढ़ावा देना, छात्रों में उत्पादनशीलता का गुण लाना। तो इसलिए उपरोक्त, उपरोक्त सभी ऑप्शंस यहाँ पे राइट हो जाएंगे। प्रश्न है कि शिक्षा के व्यवसायीकरण का लक्ष्य है, तो शिक्षा के व्यवसायीकरण का लक्ष्य क्या हो जाएगा? देखिए, छात्रों को नियमित सामान्य शिक्षा के साथ व्यवसाय के योग्य बनाना। व्यावसायिक शिक्षा के जनक कौन है? Charles Allen Prosser. माध्यमिक स्तर पर व्यावसायिक शिक्षा की समस्या क्या है? शिक्षा की खराब गुणवत्ता, बाजार में आवश्यक कौशल पर फोकस की कमी है, सक्षम वातावरण की भी उपलब्धता नहीं है। इसलिए ऑप्शन नंबर जो डी है वह राइट हो जाता है। अगला प्रश्न आपके सामने है, शिक्षा का निजीकरण का अभिप्राय, अभिप्राय क्या है? निजीकरण यानी कि जिसको हम इंग्लिश में प्राइवेटाइजेशन कहते हैं। निजीकरण का अभिप्राय है यहाँ पे एक तो स्ववित्त पोषित स्कूलों की स्थापना होगी और स्कूल का निर्माण, नियंत्रण और संचालन निजी हाथों में होगा। सरकार व निजी समुदाय का संयुक्त प्रयास इसमें रहेगा। तो कुल मिलाकर के ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाता है। शिक्षा का निजीकरण के बढ़ावा का कारण हो सकता है। शिक्षा का जो निजीकरण है उसको बढ़ावा मिल रहा है, इसके पीछे रीजन हो सकता है। एक तो सरकारी स्कूलों में भौतिक सुविधाओं का अभाव है, उचित शैक्षिक वातावरण का भी अभाव है, निजी स्कूल बच्चों और अभिभावकों के प्रति अधिक जवाबदेह होते हैं। यहाँ पे ऑप्शन जो डी है वह सटीक आंसर है। शिक्षा के निजीकरण की मुख्य समस्या क्या है? निजीकरण की मुख्य समस्या है इसमें निजी संस्थाओं के द्वारा कैपिटेशन फीस वसूलना। दूसरा है शिक्षकों का उचित वेतनमान न होना। तो ए और बी दोनों ही ऑप्शंस राइट हो जाते हैं। पीपीपी का मतलब होता है इसमें पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप। निजीकरण का शिक्षा पर सकारात्मक प्रभाव है छात्रों को अधिक से अधिक सुविधाओं की उपलब्धता होना। निजीकरण का शिक्षा पर नकारात्मक प्रभाव क्या है? निर्धन और निम्न मध्यम वर्ग के बच्चों की पहुंच से शिक्षा का दूर होना। ये क्या है? ये निजीकरण, निजीकरण का शिक्षा पर नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। जो बेचारे गरीब और मध्यम वर्ग के बच्चे होते हैं वो शिक्षा इन स्कूलों में ग्रहण नहीं कर पाते।
शिक्षा के क्षेत्र में प्रभावी निजीकरण के लिए आवश्यक है क्या? एक तो शिक्षा संस्थाओं की मान्यता संबंधी नियमों में कठोरता होती है, कठोरता आवश्यक है और योग्य, अनुभवी, निस्वार्थी, ईमानदारी लोगों की नियुक्ति होनी चाहिए। निजी शिक्षा संस्थाओं में 25% गरीब प्रतिभाशाली छात्रों के लिए सीटें आरक्षित होना चाहिए, तो इसलिए ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो डी है वह राइट हो जाता है। शिक्षा संस्थाओं के निजीकरण का तात्पर्य है स्कूल गोद लेने की परंपरा है, पीपीपी मॉडल तैयार होता है, स्ववित्त पोषित स्कूल व्यवस्था हो जाती है। कुल मिलाकर के ऑप्शन नंबर जो डी है वो राइट हो गया। अगला प्रश्न है, निजीकरण का उद्देश्य क्या है? निजीकरण का उद्देश्य है तीव्र आर्थिक विकास होना, निवेश पर पर्याप्त लाभ मिलना, प्रतियोगिता को बढ़ावा देना। उपरोक्त सभी ऑप्शंस राइट हो जाते हैं। शिक्षा के व्यापारीकरण व या फिर वाणिज्यीकरण का अर्थ है शिक्षा को व्यवसाय बनाना, शिक्षा से धनोपार्जन करना, शिक्षा संस्थानों का संख्यात्मक विकास करना। ठीक है, तो यहाँ पे ये सारे ही ऑप्शंस राइट हो जाएंगे। शिक्षा में निजीकरण के लाभ क्या हैं? इनसे एक तो शिक्षा की गुणवत्ता में सुधार होता है, पढ़ाई के दौरान पर्याप्त शिक्षण सहायक सामग्री मिल जाती है, शिक्षक को शैक्षिक कार्य तक सीमित रखना। उपरोक्त सभी जो हैं ये शिक्षा में निजीकरण के लाभ हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। शिक्षा के व्यापारीकरण का सकारात्मक पक्ष क्या है? निजी विद्यालयों की आसानी से पहुंच व उपलब्धता हो जाती है, ये व्यापारीकरण का सकारात्मक पक्ष है। शिक्षा के व्यापारीकरण पर नियंत्रण के लिए जो उपाय है वो ये है कि विभागों में व्याप्त भ्रष्टाचार को समाप्त किया जाना चाहिए, निजी विद्यालयों की फीस का निर्धारण सरकार के द्वारा होना चाहिए, योग्य और प्रतिभाशाली शिक्षकों की भी नियुक्ति हो जानी चाहिए। ऑप्शन डी राइट हो जाता है। शिक्षण संस्थानों के लिए आर्थिक स्रोत जुटाने हेतु सिफारिशें किस कमेटी ने दी? तो वो है के पुनैया कमेटी, के पुनैया कमेटी। देखिए प्रमुख परीक्षा सुधार है। प्रमुख परीक्षा सुधार में परीक्षा प्रक्रिया को सतत बनाना, निबंधात्मक प्रश्नों का उन्नयन करना एंड आंतरिक परीक्षाओं को अनिवार्य बनाना, ये क्या है? ये प्रमुख परीक्षा सुधार के अंतर्गत आते हैं। ऑप्शन बी जो डी है वह राइट हो जाएगा। परीक्षा प्रश्नों का समूह है जो किसी कौशल तथा योग्यता की जांच करने के लिए बड़ी सतर्कता से तैयार किया जाता है। ये जो कथन है वो गैर टे का है। किसका है? गैर टे का है। परीक्षा सुधार की आवश्यकता है। परीक्षा सुधार की आवश्यकता जो है वह समाज की बदलती आवश्यकता और लचीलेपन के लिए भी परीक्षा सुधार की आवश्यकता है। प्रतिभा के विकास के लिए भी परीक्षा में सुधार लाने की आवश्यकता है। ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। दो या दो से अधिक व्यक्तियों के व्यवहार के तुलनात्मक अध्ययन के लिए जो सुव्यवस्थित पद्धति काम में लाई जाती है उस पद्धति को परीक्षा कहते हैं, ऐसा क्रॉन बैक ने कहा है। परीक्षाओं के प्रकार की जो श्रेणी है, परीक्षाएं आपकी प्रयोगात्मक भी होती हैं, मौखिक भी होती हैं, लिखित भी होती हैं, इसलिए ऑप्शन डी राइट हो गया। मौखिक परीक्षा के गुण की अगर बात करें, मौखिक परीक्षा छात्रों से कम समय में अधिक प्रश्नों के उत्तर प्राप्त करना, छात्रों को अनुचित साधनों को अपनाने का अवसर न मिलना, छात्रों में मौखिक अभिव्यक्ति की क्षमता का विकास करना। ऑप्शन डी राइट हो गया।
मौखिक परीक्षा के क्या दोष हैं? मौखिक परीक्षा में आपका एक तो आत्मनिष्ठता, दूसरा व्यक्तिगत रूप होता है, अधिक समय की आवश्यकता इसके लिए होती है। तो ये सारे ही मौखिक परीक्षा के दोष हैं, उसकी कमियां हैं। लिखित परीक्षाओं के रूप हैं, लिखित परीक्षा आपकी निबंधात्मक भी हो सकती है, वस्तुनिष्ठ भी हो सकती है। तो ए और बी जो दो हैं, दोनों ऑप्शन राइट हो गए। निबंधात्मक परीक्षा के दोष क्या हैं? निबंधात्मक परीक्षा रटने पर बल देती है, विश्वसनीयता और वैधता की कमी होती है, परीक्षा की आत्मनिष्ठता का भी प्रभाव होता है। कुल मिलाकर के ऑप्शन नंबर जो डी है वह राइट हो गया। वस्तुनिष्ठ परीक्षाओं का अर्थ क्या है? वस्तुनिष्ठ जो परीक्षाएं हैं इसमें एक तो परीक्षक की आत्मनिष्ठता की अनुपस्थिति होती है, दूसरा है प्रश्नों का संरचना संक्षिप्त है, प्रश्नों में वस्तुनिष्ठता होती है, ऑब्जेक्टिविटी। कुल मिलाकर के ऑप्शन जो डी है वह राइट हो जाता है। अगला प्रश्न है हमारा, वस्तुनिष्ठ प्रश्नों के प्रकार हैं। तो वस्तुनिष्ठ प्रश्न हमारे प्रत्यास्मरण प्रकार के भी होते हैं, प्रत्याभिज्ञान प्रकार के भी होते हैं। इस तरीके से ऑप्शन सी राइट हो जाता है। रिक्त स्थान पूर्ति प्रश्न प्रकार हैं, तो यह जो है प्रत्याभिज्ञान जो है ये रिक्त स्थान पूर्ति प्रश्न के प्रकार के अंतर्गत आते हैं। वस्तुनिष्ठ अगला प्रश्न है हमारा, नहीं नहीं ये तो आ, हाँ ठीक है, इसमें नहीं, इसमें ऑप्शन आपका जो है प्रत्यास्मरण सही होगा। रिक्त स्थान पूर्ति प्रश्न जो है ये प्रत्यास्मरण जो प्रश्न है ये रिक्त स्थान पूर्ति प्रश्न के प्रकार के अंतर्गत आते हैं। अगला प्रश्न, मिलान प्रश्नों का जो वर्गीकरण है यह प्रत्याभिज्ञान के अंतर्गत आता है। वस्तुनिष्ठ परीक्षाओं की विशेषताएं ये हैं कि इसमें वैधता और विश्वसनीयता होती है, व्यापकता और व्यवहारिकता होती है, निर्विभेदकता भी होती है। इसलिए ऑप्शन जो डी है वह राइट हो जाएगा। वस्तुनिष्ठ प्रश्नों में सुधार संबंधित तथ्य है, इसमें प्रश्नों का निर्माण संपूर्ण पाठ्यक्रम से किया जाना चाहिए, नकारात्मक कथनों से बचना चाहिए, प्रश्नों की भाषा सरल और स्पष्ट होनी चाहिए। ये जो है ये वस्तुनिष्ठ प्रश्नों में सुधार से संबंधित तथ्य हैं, इनके माध्यम से हम सुधार कर सकते हैं। निबंधात्मक परीक्षा प्रणाली में सुधार संबंधित तथ्य है, एक तो प्रश्न पत्रों में सुधार, दूसरा है उत्तर पुस्तिकाओं के मूल्यांकन में सुधार। Option C is the right one. किसी परीक्षा के मापन में एकरूपता होना कहलाता है विश्वसनीयता कहलाता है। वह परीक्षा जो उसी तथ्य का मूल्यांकन करती है जिसके लिए वह बनाई गई है। परीक्षा की ये जो विशेषता है ये उसकी वैधता को प्रेजेंट करती है, ये उसकी वैधता को प्रेजेंट करती है। वर्तमान परीक्षा प्रणाली के दोष ये हैं कि एक तो इसमें संकीर्णता है, दूसरी बात रटने की प्रवृत्ति होती है परीक्षा साध्य के रूप में। तो ये सभी वर्तमान परीक्षा प्रणाली के दोष हैं। ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। परीक्षा सुधार के उद्देश्य क्या हैं? परीक्षा सुधार के उद्देश्य हैं व्यवहारिक दृष्टि से परीक्षा की उपयोगिता होनी चाहिए, परीक्षा संचालन प्रक्रिया में गत्यात्मकता होनी चाहिए, परीक्षाओं की विश्वसनीयता में वैधता होनी चाहिए। ये सभी परीक्षा सुधार के उद्देश्य होने चाहिए। विश्वविद्यालय की सभी परीक्षाओं में कृपांक यानी कि ग्रेस देने की व्यवस्था की समाप्ति की संस्तुति किस आयोग ने की? ऐसा राधा कृष्णन आयोग ने कहा कि जो ग्रेस देते हैं उसको बंद करो, मिलान कीजिए, आगे बढ़ेंगे तो हम मिलान करेंगे। अब देखिए किस आयोग ने कौन सी रिकमेंडेशन दी है, तो इसमें जो, जो राधा कृष्णन है इनका जो रिकमेंडेशन है वह है परीक्षाओं की वैज्ञानिक प्रणाली को अपनाया जाना चाहिए, ठीक है। दूसरा जो मुदालियर आयोग है इनका रिकमेंडेशन है कि विद्यार्थियों का स्कूल रिकॉर्ड होना चाहिए। तीसरा जो कोठारी आयोग है इनका ये कहते हैं कि रटने रटने की जगह मौलिक चिंतन प्रवृत्ति पर अधिक फोकस करो। राममूर्ति शिक्षा समिति कहती है कि सेमेस्टरीकरण के लिए प्रति निर्धारण की जो है व्यवस्था करो। तो इस तरीके से इसमें जो ऑप्शन नंबर फर्स्ट है वो राइट हो जाता है। स्नातकोत्तर स्तर पर सेमेस्टर प्रणाली लागू करने की सिफारिश किस शिक्षा नीति में की गई थी? तो ये एनईपी 1986 में की गई थी। परीक्षाओं का कौन सा कार्य नहीं है? तो देखिए छात्रों को निर्देश देना ये परीक्षाओं का काम बिल्कुल नहीं है। वर्तमान भारतीय शिक्षा प्रणाली के दोषों का दोषों की विवेचना करते हुए उसके सुधार के लिए उपायों का वर्णन कीजिए। यह प्रश्न किस परीक्षा का उदाहरण है? यह प्रश्न निबंधात्मक परीक्षा का उदाहरण है। सीसीई का पूरा नाम है सतत एवं व्यापक मूल्यांकन। अगला प्रश्न, सतत मूल्यांकन सत्र के अंत में अंतिम ग्रेड। दूसरा है व्यापक मूल्यांकन यानी कि मूल्यांकन की नियमितता। तो इसमें देखिए कौन सा युग्म सही है, तो ना तो फर्स्ट और ना सेकंड कोई सही नहीं है। सतत एवं व्यापक मूल्यांकन के लिए जो तार्किक आधार है मानव व्यक्तित्व की समग्र प्रकृति, यही सतत और व्यापक मूल्यांकन के लिए तार्किक आधार है। Option C is the right one over here. निम्न में से कौन सा परीक्षा मूल्यांकन के त्रिकोण का भाग नहीं है? वह है शिक्षण अनुभव। क्या हो जाएगा? शिक्षण अनुभव। प्रत्यास्मरण प्रकार का प्रश्न है। प्रत्यास्मरण प्रकार यानी कि रिक्त स्थान पूर्ति जो प्रश्न होते हैं वो प्रत्यास्मरण प्रकार के प्रश्न के अंतर्गत आते हैं। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट प्रश्न कहता है मिलान कीजिए। राष्ट्रीय शिक्षा नीति एनईपी 1968, इस समय इनके समय में जो जब एनईपी 1968 आई थी तब जो प्रधानमंत्री थे वह कौन थे? इंदिरा गांधी, ठीक है। उसके बाद जब एनईपी 1986 आई तब प्रधानमंत्री थे राजीव गांधी। उसके बाद जब एनईपी को 1986 को संशोधित करके उन्नीस सौ बानवे किया गया तब उस समय प्रधानमंत्री थे पीवी नरसिम्हा राव। फिर उसके बाद जब एनईपी 2020 आई तो उसमें प्रधानमंत्री थे नरेंद्र मोदी जी, आज भी हैं, तो वह ऑप्शन बी राइट हो जाएगा अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन. शिक्षा की चुनौती नीति संबंधी परिप्रेक्ष्य दस्तावेज का प्रस्तुत किया गया, तो ये दस्तावेज 19 अगस्त 1985 को प्रस्तुत किया गया। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 के 12 भागों में से निम्न में से कौन सा नहीं है? तो इसमें सतत और सतत मूल्यांकन परीक्षा प्रणाली इसमें इंक्लूड नहीं है, शामिल नहीं है। एनईपी 1986 में जो समाहित तत्व हैं इसमें ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड और ईसीसीई ये दोनों ही तत्व एनईपी 1986 में समाहित हैं। नवोदय विद्यालय की संकल्पना किस शिक्षा नीति की विशेषता है? एनईपी 1986 की यह विशेषता है कि इसमें नवोदय विद्यालय की संकल्पना की बात कही गई है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 के द्वारा उच्च शिक्षा को गतिशीलता प्रदान करने हेतु प्रयास थे। क्या प्रयास थे? तो उच्च शिक्षा एवं खुला विश्वविद्यालय हो, ग्रामीण विश्वविद्यालय, तकनीकी एवं प्रबंध शिक्षा, इनको इसके लिए प्रयास किया गया था। तो ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। डाइट की स्थापना का प्रावधान किस शिक्षा नीति में किया गया? तो डाइट की स्थापना का प्रावधान एनईपी 1968 नीति में किया गया। सामान्य शैक्षणिक ढांचा 10+2+3 की संस्तुति जो है वो एनईपी 1986 में की गई थी। यहाँ तक बात होती है क्लियर। हम बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने कहता है कि कंप्यूटर के ज्ञान की महत्ता को किस शिक्षा नीति में सर्वप्रथम स्वीकार किया गया? वह है एनईपी 1986। उपाधियों को रोजगार से अलग करने की संस्तुति जो है वह 1986 शिक्षा नीति का विषय थी। Option B is the right one over here. Operation black board योजना जो है यह प्राथमिक स्तर पर बनाई गई योजना है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 में सुझाव दिया गया ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड का, नवोदय विद्यालय का, स्वायत्त कॉलेजों की स्थापना का। तो ये जितने भी सुझाव दिए गए एनईपी 1986 के तहत दिए गए। ऑप्शन जो डी है वह राइट हो जाता है। प्रश्न कहता है डैश अनुशंसा करता है कि राष्ट्रीय महत्व के संस्थानों जैसे यूजीसी, एनसीईआरटी, एनआईईपीए, एआईसीटीई आदि को मजबूत किया जाएगा ताकि वे शिक्षा की राष्ट्रीय प्रणाली को आकार दे सकें। तो ये राष्ट्र शिक्षा की राष्ट्रीय नीति 1986 ये अनुशंसा करता है। कौन? राष्ट्र शिक्षा की राष्ट्रीय नीति 1986 ये अनुशंसा करता है। अगला प्रश्न है राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 की समीक्षा जो है वह राममूर्ति समिति 1990 के द्वारा की गई थी। संशोधित राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1992 में प्राथमिक शिक्षा को कब तक सर्वसुलभ बनाने की घोषणा की गई? 2000 तक सर्वसुलभ बनाने की घोषणा की गई। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 में प्राथमिक शिक्षा यानी कि कक्षा 1 से 5 तक को कब तक सर्वसुलभ बनाने की घोषणा की गई? 1990 तक सर्वसुलभ बनाने की घोषणा की गई। एनईपी 1986 का लक्ष्य और उद्देश्य जो है ये था, इसका था राष्ट्रीय पाठ्यक्रम का समग्र शिक्षा प्रणाली को सुधारना, शिक्षा का समान अवसर एवं भाषाओं का विकास। यह एनईपी 1986 का लक्ष्य और उद्देश्य था, इसलिए ऑप्शन डी, डी जो है वो राइट हो जाएगा।
त्रिभाषा सूत्र जो है वह एनईपी 1968 के तहत दिया गया। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 शिक्षा के क्षेत्र में कुल राष्ट्रीय आय का कम से कम कितने प्रतिशत निवेश करने पर जोर देती है? तो ये कम से कम 6% निवेश करने पर जोर देती है। रा, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 में कौन सा बिंदु नहीं है? तो इसमें देखिए आगे बढ़ते हैं, शिक्षा में पर्यावरण की बात है, मूल्य शिक्षा, कंप्यूटर शिक्षा की बात है, लेकिन शिक्षा और जनसंख्या जो है ये इसमें इंक्लूड नहीं है। 1986 की राष्ट्रीय शिक्षा नीति के अध्यक्ष कृष्ण स्वामी कस्तूरी रंगन थे। जनार्दन रेड्डी समिति का गठन 1991 में किया गया। जनार्दन रेड्डी समिति ने कौन सा सुझाव नहीं दिया था? इन्होंने कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय योजना को मजबूत किया जाए ये सुझाव नहीं दिया था। जनार्दन रेड्डी समिति ने कितने कार्यकारी दल गठित किए थे? इन्होंने 22 कार्यकारी दल गठित किए थे। जनार्दन रेड्डी समिति में शामिल कार्यकारी दलों में नहीं है तो वह है पाठ्यक्रम पुनर्निर्माण। जनार्दन रेड्डी समिति का गठन क्यों किया गया? जनार्दन रेड्डी समिति का जो गठन है वह राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 की सिफारिशों तथा कार्यान्वयन पर विचार करने के लिए किया गया, शिक्षा और समानता के लिए किया गया, शिक्षा का राष्ट्रीयकरण हो सके इसके लिए किया गया। ऑप्शन जो डी है वह राइट हो जाएगा। एन जनार्दन रेड्डी समिति की कार्यकारी दल की अध्यक्ष जो है वह चित्रा नायक थी। कौन थी? चित्रा नायक। केंद्रीय शिक्षा सलाहकार बोर्ड केब की स्थापना 1920 में की गई। केंद्रीय शिक्षा सलाहकार बोर्ड की कितनी स्थायी समितियां हैं? चार। गति निर्धारक स्कूलों की स्थापना शिक्षा नीति 1986 के तहत की गई। किस वर्ष शिक्षा को समवर्ती सूची में शामिल किया गया? उन्नीस सौ छिहत्तर उन्नीस सौ छिहत्तर में। जनार्दन रेड्डी समिति ने प्राथमिक और उच्च प्राथमिक विद्यालयों का अनुपात क्या रखने की बात की? तो उन्होंने दो अनुपात एक की बात की। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के लिए गणित प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो इसके जो अध्यक्ष हैं वह के कस्तूरी रंगन हैं। कौन है? के कस्तूरी रंगन है। अगला प्रश्न है, किस वर्ष तक चार वर्षीय एकीकृत B.Ed कार्यक्रम स्कूली शिक्षकों के लिए न्यूनतम डिग्री बन जाएगी? तो ये 2030 तक। नई शिक्षा नीति 2020 कितने वर्षों बाद लागू हुई है? तो ये लगभग 34 साल बाद लागू हुई है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति के लिए प्रारूप समिति द्वारा वर्तमान शिक्षा प्रणाली के समक्ष निम्न में से कौन सी प्रमुख चुनौतियों को स्वीकार किया गया है? तो इनमें पहुंच, समानता, गुणवत्ता, वहनीयता, जवाबदेही, इन सभी को क्या किया गया है? इन सभी चुनौतियों को स्वीकार किया गया है। यहाँ तक बात क्लियर होती है। अगला प्रश्न आपके सामने, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 कितने भागों में विभाजित है? राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 जो है वह चार भागों में विभाजित है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के चार भागों में सम्मिलित है। तो इसमें आपका स्कूली शिक्षा, उच्च शिक्षा, केंद्रीय विचारणीय मुद्दे, ये सभी शामिल हैं। ड्रॉप आउट का जो संबंध है वह विविध परिस्थितियों में स्कूल छोड़ने वाले छात्रों से ड्रॉप आउट का संबंध है।
एनईपी 2020 के अकॉर्डिंग जो ढांचा दिया गया है वो five five plus three plus three plus four का दिया गया है। परख क्या है? देखिए परख जो है ये समग्र विकास के लिए ज्ञान का प्रदर्शन, मूल्यांकन, समीक्षा और विश्लेषण करना है। स्कूल बोर्डों को परामर्श देने वाली संस्था है। स्टेट अचीवमेंट सर्वे तथा नेशनल अचीवमेंट सर्वे का संचालन करने वाली संस्था है। इस तरीके से ऑप्शन डी राइट हो जाता है। एम ई आर यू की भूमिका है। एम ई आर यू जो है एक बहुविषयक शिक्षा एवं शोध विश्वविद्यालय है। एनईपी 2020 में समग्र और बहुविषयक शिक्षा की ओर एक कदम है। तो इस तरीके से ऑप्शन सी जो है वह राइट हो जाएगा। एनईपी 2020 में समाहित जो तथ्य हैं वो कौन से हैं? तो इसमें आपका एक तो स्कूली ढांचा 5334 का है, राष्ट्रीय मूल्यांकन केंद्र की स्थापना का जो है कि इसमें समाहित तथ्य है और उच्च शिक्षा आयोग का गठन है। तो कुल मिलाकर के ऑप्शन नंबर जो डी है वह राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के गुण क्या हैं? इसके गुण हैं, इसमें जीडीपी का 6% शिक्षा पर व्यय होगा, राष्ट्रीय शोध फाउंडेशन की स्थापना होगी, डिग्री कार्यक्रम के अनुसार एक वर्ष में प्रमाण पत्र, दो वर्ष में डिप्लोमा, तीन वर्ष में डिग्री, चार वर्ष में शोध सहित उपाधि की व्यवस्था की गई है। तो यहाँ पे ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। एनईपी 2020 के अकॉर्डिंग ईसीसीई का पूरा नाम क्या है भाई? बाल्यावस्था की देखभाल और शिक्षा। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 किस बात पर बल देती है? यह लचीले बहुस्तरीय गति पर आधारित अधिगम पर बल देती है। एनईपी 2020 के अनुसार छात्रों में मूल्यांकन में किन किस्मों की विशिष्टता को शामिल किया जाना चाहिए? तो इसमें संज्ञानात्मक, मनोगत्यात्मक, भावात्मक किस्मों की जो विशिष्टता हो उसको शामिल किया जाना चाहिए। एनईपी 2020 के तहत एक शिक्षक को शिक्षण अधिगम प्रक्रिया के दौरान प्राइमरी स्कूल के बच्चों से संप्रेषण के लिए किस भाषा का प्रयोग करना चाहिए? तो उसे बच्चों की मातृभाषा का प्रयोग करना चाहिए। एनईपी 2020 किसकी सिफारिश करता है? बहुभाषावाद की सिफारिश करता है। नई शिक्षा नीति कितने स्तंभों पर आधारित है? पांच नहीं, ये जो है चार स्तंभों पर आधारित है। नई शिक्षा नीति के अनुसार अधिगम प्रयोगात्मक होना चाहिए। कैसा? प्रयोगात्मक होना चाहिए। नई शिक्षा नीति 2020 किस पर बल देती है? वैचारिक समझ पर बल देती है। अगला प्रश्न है, मूल्यांकन के संदर्भ में राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में छात्रों के लिए किस प्रकार का रिपोर्ट कार्ड प्रस्तावित किया गया है? तो इसमें 360 डिग्री बहुआयामी रिपोर्ट कार्ड को इंक्लूड किया गया है। एनईपी 2020 क्या प्रस्तावित करती है? तो ये विद्यालय की पाठ्यचर्या की विषय वस्तु में कटौती और विद्यालय की पाठ्यचर्या के लचीलेपन में वृद्धि हो और विवेचनात्मक चिंतन को महत्व देना, इन सभी को प्रस्तावित करती है। तो उपरोक्त सभी राइट हो जाएगा। नई शिक्षा नीति 2020 को कैबिनेट की मंजूरी 29 जुलाई 2020 को मिली।
आगे बढ़ेंगे। एनईपी 2020 में कौन सी भाषा को कक्षा पाँच तक खत्म कर दिया गया है? अंग्रेजी को। एनईपी 2020 की संस्तुति उपरांत प्रथम शिक्षा मंत्री कौन होंगे? रमेश पोखरियाल निशंक। ट्वेंटी ट्वेंटी के अकॉर्डिंग वोकेशनल कोर्स किस कक्षा में शुरू किए जाएंगे? तो ये कक्षा छः में शुरू किए जाएंगे। नई शिक्षा नीति के तहत स्कूली शिक्षा को कितने स्तर पर बांट दिया गया है? तीन स्तर पर बांट दिया गया है। स्कूली शिक्षा को तीन स्तर पर बांट दिया गया है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति के अनुसार उच्च शिक्षा में सकल नामांकन अनुपात जो है वो 50% कर दिया गया है। कितना? 50% कर दिया गया है। अगला प्रश्न आपके सामने है, कहता है कि डेलर्स आयोग ने 21वीं शताब्दी के लिए किसे आवश्यक बताया? तो डेलर्स आयोग ने 21वीं शताब्दी के लिए बुनियादी शिक्षा के विस्तार को तथा विशिष्ट शिक्षा की व्यवस्था को इन्होंने आवश्यक बताया है। डेलर्स आयोग ने किस सिद्धांत पर बल दिया था? डेलर्स आयोग ने प्रत्येक व्यक्ति को जीवन पर्यंत शिक्षा पाने का अधिकार है, वैश्विक स्तर पर अंतर्राष्ट्रीय सहयोग को व्यापक बनाया जाना चाहिए, बालक को शिक्षा की विभिन्न सुविधाओं में से चयन करने की स्वतंत्रता होनी चाहिए। इन सभी सिद्धांतों पर इन्होंने बल दिया था। यूनेस्को का जो मुख्यालय है वह पेरिस में है। यूनेस्को का मुख्यालय पेरिस में है। 21वीं शताब्दी के लिए शिक्षा की योजना के प्रारूप को खोजने के लिए एक अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा आयोग का गठन किस संस्था ने किया था? वह संस्था है यूनेस्को। डेलर्स आयोग की रिपोर्ट अधिगम अंतर्निहित ज्ञान का भंडार किस वर्ष प्रकाशित हुई? यह उन्नीस सौ छियानवे में प्रकाशित हुई। डेलर्स आयोग की रिपोर्ट का जो शीर्षक है वह है अधिगम अंतर्निहित ज्ञान का भंडार तथा सीखना एक आंतरिक खजाना है। दोनों ही ऑप्शन सही हैं। किस रिपोर्ट में शिक्षा को समाज की धड़कन कहा गया है? तो वह डेलर्स कमीशन रिपोर्ट है जिसमें समाज, जिसमें, अ, शिक्षा को समाज की धड़कन कहा गया है। अ, डेलर्स आयोग के चार स्तंभों में सम्मिलित नहीं है, धारण सीखना जो है इसमें इंक्लूड नहीं है। डेलर्स आयोग की प्रस्तावित जो रणनीतियां हैं उसमें एक तो सार्वजनिक अधिकारियों व अंतर्राष्ट्रीय समुदायों के साथ सहयोग है, सहयोग की रणनीति है। दूसरा, सीखना व्यक्ति की पूरी जिंदगी में शामिल रहता है। शिक्षा क्षेत्र में अंतर्राष्ट्रीय सहयोग, ये जो है डेलर्स आयोग की प्रस्तावित रणनीतियां हैं। ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। प्रमुख डेलर्स आयोग का आधार स्तंभ करके सीखना, लर्निंग टू do का अर्थ क्या है? लर्निंग टू do का अर्थ है समाज को सीखने वाले समाजों में बदलना, व्यक्तियों में दूरदृष्टि व अंतर्दृष्टि उत्पन्न करना। तीसरा है औपचारिक शिक्षा में कार्य अनुभव को समाज सेवा से जोड़ना। तो यहाँ पे सारे ही ऑप्शन आपके राइट हो जाते हैं।
डेलर्स आयोग के प्रमुख आधार स्तंभ बनना सीखना, लर्निंग टू बी का तात्पर्य है बालकों में सामाजिक कौशल का विकास करना, बालकों में सौंदर्य बोध का विकास करना, बालकों में नेतृत्व क्षमता का विकास करना। सारे ऑप्शन सही है तो डी के साथ में जाएंगे। भारतीय विचारधारा वसुधैव कुटुंबकम डेलर्स आयोग के किस आधार स्तंभ से समानता रखता है? एक साथ रहना सीखने पर यह जोर देता है या इसको इसकी सिफारिश करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन इस डेलर्स रिपोर्ट में एगरफोरा की रिपोर्ट की सिफारिशों के बारे में कहा गया है। एगरफोरा, एगरफोरा की रिपोर्ट 21वीं शताब्दी की शिक्षा के लिए उपयोगी है। डेलर्स रिपोर्ट के किस अध्याय में शिक्षकों के बारे में वर्णन है? अध्याय 7 में। लर्निंग सोसाइटी का सिद्धांत किस आयोग ने दिया? डेलर्स ने दिया। अगला प्रश्न आपके सामने है, डेलर्स कमीशन के चार स्तंभ जो हैं वो कौन से होंगे? एक तो जानना सीखना जो कि हमारा सीखे हुए ज्ञान का स्मरण करना है। दूसरा करना सीखना जो कि कार्य अनुभव का समाज सेवा से संबंध है। तीसरा हमारा बनना सीखना जो नेतृत्व क्षमता के साथ सामाजिक कौशल व सौंदर्य बोध की बात करता है। चौथा है साथ रहना सीखना कि वसुधैव कुटुंबकम की भावना, तो ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। प्रश्न है शिक्षा की परिभाषा एक सामाजिक अनुभव जिसके माध्यम से बच्चे अपने बारे में सीखते हैं, सामाजिक कौशल विकसित करते हैं और बुनियादी ज्ञान तथा कौशल प्राप्त करते हैं। ये जो परिभाषा है वो डेलर्स कमीशन की है। किसकी है? डेलर्स कमीशन की है। देखिए प्रश्न है शिक्षा का अधिकार संबंधित उपबंध संबंधित है, तो यह इसमें मौलिक मौलिक अधिकार में, मौलिक कर्तव्य में, अनुसूची में, इन सभी से यह संबंधित है, सभी में संबंधित है। शिक्षा का अधिकार अधिनियम विधेयक पर राष्ट्रपति ने 26 अगस्त 2009 को हस्ताक्षर किए थे। शिक्षा का अधिकार अधिनियम 1 अप्रैल 2010 से लागू हुआ था। शिक्षा का अधिकार जो अधिनियम है इसकी विशेषता है कि ये निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का अधिकार है, माता-पिता और अभिभावकों का उत्तरदायित्व है, शिक्षकों के कर्तव्य हैं। तो ये सभी शिक्षा के अधिकार 2009 की विशेषताएं हैं। ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। बाल श्रम निषेध एवं नियमन अधिनियम के तहत किस उम्र तक के बच्चों को किसी भी काम में लगाने से प्रतिबंधित किया गया है? तो 14 वर्ष तक के बालकों को। बाल श्रम निषेध व नियमन अधिनियम 1986 को कानून और न्याय मंत्रालय द्वारा 30 जुलाई 2016 को अधिनियमित किया गया। अगला प्रश्न आपके सामने है, भारत में बाल श्रम का प्रमुख कारण है उच्च जनसंख्या, गरीबी, निरक्षरता। शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 की विशेषता है रोकने व निष्कासन का निषेध है, शारीरिक दंड व मानसिक प्रताड़ना का भी निषेध है, मान्यता प्रमाण पत्र की भी अनिवार्यता होगी इसमें। तो कुल मिलाकर ऑप्शन डी राइट हो गया। कथन की सत्यता जांचिए। देखिए शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 में बना, 1 अप्रैल 2010 से लागू हुआ। तो इसमें दोनों बातें सही हैं, दोनों कथन सही हैं। शिक्षा का अधिकार अधिनियम से संबंधित जो तथ्य है वो क्या तथ्य है, आगे बढ़ते हैं। देखिए, एक तो अनुच्छेद 45, दूसरा अनुच्छेद इक्कीस ए, संविधान संशोधन छियासीवां था। उपरोक्त सभी ऑप्शंस राइट हो जाते हैं। आरटीई एक्ट 2009 में कक्षा 1 से 5 तक के बारे में सुमेलित है। तो इसमें कक्षा 1 से 5 तक के बारे में एक तो शिक्षक छात्र अनुपात 130 का होना चाहिए, यानी कि 30 बालकों पर एक शिक्षक। प्रतिवर्ष कार्य दिवस न्यूनतम 200 दिन होना चाहिए। प्रतिवर्ष शिक्षण घंटे न्यूनतम 800 घंटे होने ही चाहिए। ऑप्शन डी राइट हो गया। शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 को लागू करने का उद्देश्य था छात्रों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा उपलब्ध कराने के कराने का उद्देश्य था या कराने के लिए जो है शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 लाया गया। आरटीई एक्ट 2009 के बारे में कौन सा कथन गलत है? तो यह अधिनियम 6 से 18 वर्ष तक के बच्चों के लिए निःशुल्क शिक्षा का प्रावधान करता है, ये बात गलत है। कौन इसमें सही सुमेलित नहीं है? राष्ट्रीय सलाहकार परिषद धारा तीन सौ पैंतीस एक के साथ जुड़ती है, ये इसमें सुमेलित नहीं है। आरटीई एक्ट 2009 में अध्यापकों से संबंधित प्रावधान नहीं है। क्या प्रावधान नहीं है? तो इसमें कक्षा कक्ष में मोबाइल उपयोग पर प्रतिबंध रहेगा, इसका प्रावधान नहीं है। अगला प्रश्न है, आरटीई 2009 के तहत सत्य कथन क्या है? इसमें सत्य कथन है कक्षा 8 तक किसी भी छात्र को अनुत्तीर्ण नहीं किया जाएगा। प्राथमिक शिक्षा यानी कि कक्षा 1 से 5 की बच्चों के घर से 1 किलोमीटर की परिधि में उपलब्धता होगी। उच्च प्राथमिक शिक्षा कक्षा 6 से 8 की बच्चों के घर से 3 किलोमीटर की परिधि में उपलब्धता होगी। तो यहाँ पे तीनों ऑप्शन सही हैं। आरटीई एक्ट 2009 के तहत अध्यापकों से कौन-कौन से गैर शैक्षणिक कार्य करवाए जा सकते हैं? उनसे जनगणना करवाई जा सकती है, आपदा राहत की डिटेल ली जा सकती है, चुनाव संबंधी न जो है कि जानकारी उनसे ली जा सकती है। कुल मिलाकर के ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, आरटीई एक्ट में प्रावधान नहीं किया गया है। आरटीई एक्ट में भाई किसका प्रावधान नहीं किया गया है? तो इसमें जो है कि बच्चों को शारीरिक दंड देने का प्रावधान नहीं है। शिक्षा को मूल अधिकार कब घोषित किया गया? 2002 में। निम्न में से कौन सा कथन एक्ट 2009 की कमी दर्शाता है? तो वह जैसे कि आपका एक समान पाठ्यक्रम पूरे देश में लागू नहीं है, पूर्व विद्यालय शिक्षा के बारे में कोई ठोस कदम नहीं उठाए गए, केवल चर्चा हुई, निजी विद्यालयों पर लागू नहीं होता है, ये सभी जो है कमी को दर्शाते हैं। 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों को मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा प्रदान करने का जो दायित्व है वह केंद्र और राज्य सरकार दोनों का है। केंद्र और राज्य सरकार दोनों का है। आरटीई 2009 में पहली बार संशोधन कब किया गया? 2012 में। आरटीई 2009 में प्रथम संशोधन संबंधित जो तथ्य है उसमें यह है कि अल्पसंख्यक शिक्षा संस्थाओं जैसे मदरसा है, बौद्धिक पाठशाला आदि को आरटीई के दायरे में, दायरे से बाहर रखना, ये इसमें जो संशोधन हुआ उससे संबंधित तथ्य है। सभी तरह के अशक्त बच्चों जैसे ऑटिज्म, सेरेब्रल पॉल्सी आदि को सामान्य बच्चों की तरह शिक्षा प्राप्त करने का अधिकार मिलना चाहिए। अल्पसंख्यक शिक्षण संस्थाओं को स्कूल प्रबंधन समिति के दायरे से बाहर रखना। तो यहाँ पे जो सारे ही ऑप्शंस हैं वो राइट हो जाएंगे। अगला प्रश्न है, मिलान कीजिए। माता पिता संरक्षक का जो दायित्व है वह हमारा धारा या अनुसूची 10 के अंतर्गत आता है। उसके बाद है सतत एवं व्यापक मूल्यांकन जो कि धारा या अनुसूची 9 के अंतर्गत आता है। उसके बाद है शैक्षणिक कैलेंडर का निर्धारण जो कि धारा 29 के अंतर्गत आता है। तो इस तरीके से जो ऑप्शंस में जो बी रहेगा वह राइट हो जाता है। आरटीई एक्ट 2009 के अनुसार विद्यालय प्रबंधन समिति के बारे में क्या बात सही है? तो इसमें समिति में कम से कम तीन चौथा यानी कि 75% सदस्य माता पिता संरक्षक होंगे, 50% सदस्य महिला होंगी। तो यहाँ पे दोनों ही ऑप्शंस राइट हो जाते हैं। आगे बढ़ेंगे, आरटीई एक्ट के प्रावधान कहाँ लागू नहीं होंगे? तो ये मदरसों में, बौद्धिक पाठशालाओं में, धार्मिक शिक्षा प्रदान करने वाली शैक्षणिक संस्थाओं में लागू नहीं होंगे। ऑप्शन जो डी है वह राइट हो जाता है। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन कहता है आरटीई 2009 में द्वितीय संशोधन किस वर्ष किया गया? 2019 में किया गया। आरटीई एक्ट 2009 में उल्लेखित प्रारंभिक शिक्षा से अभिप्रेरित है क्या? कक्षा एक से एक से आठ तक। अगला प्रश्न है, निजी विद्यालयों की मान्यता प्राप्त संबंधी प्रावधान किस अनुच्छेद या धारा में बताया गया है? तो ये धारा 18 में बताया गया है। आरटीई एक्ट 2009 में उल्लेखित समुचित सरकार से अभिप्रेत, अभिप्रेरित है तो वो है प्रशासक द्वारा नियंत्रित विद्यालय, राज्य सरकार संचालित विद्यालय, संघ राज्य क्षेत्र के भीतर स्थापित विद्यालय। ये सभी आरटीई एक्ट 2009 में उल्लेखित समुचित सरकार से अभिप्रेरित हैं। ऑप्शन जो डी है वह राइट हो जाता है। आगे बढ़ेंगे, संविधान के किन अनुच्छेदों के अधीन रहते हुए बालकों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा के अधिकार प्रदान किए गए हैं? तो वह अनुच्छेद 29 और 30 है। आरटीई एक्ट 2009 में उल्लेखित स्थानीय प्राधिकार का आशय है नगर निगम, नगर परिषद, जिला परिषद, नगर पंचायत और ग्राम पंचायत। तो ऑप्शन यहाँ पे सारे ही सही हो जाते हैं। कितने छात्रों पर 5 अध्यापक और एक प्रधानाध्यापक 5+1 का मानक निर्धारित किया गया है? तो यह 150 से अधिक छात्रों पर।
ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। 34 नंबर क्वेश्चन कहता है शिक्षक छात्र अनुपात कक्षा एक से पाँच तक के बारे में सही कथन क्या है? सही कथन है कि 60 बालकों पर दो अध्यापक हों, इकसठ से नब्बे तक के बालकों पर तीन अध्यापक हों, 200 से अधिक बालकों पर प्रधानाध्यापक को छोड़कर एक अनुपात चालीस से अधिक नहीं होने चाहिए। ये सारे ही ऑप्शन इसमें सही हैं। आर टी ई दो हज़ार नौ का सही और पूरा नाम है निःशुल्क और अनिवार्य बाल शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009। ओके, चलिए निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा अधिकार अधिनियम अधिनियमित किया गया, विधानसभा द्वारा अधिनियमित किया गया था। आगे बढ़ते हैं। आर टी दो हज़ार नौ में कितने अध्याय और धाराएं हैं? तो इसमें सात अध्याय अड़तीस धाराएं हैं। भारत आर टी ई एक्ट लागू करने वाला कौन सा देश है? एक सौ पैंतीसवां। आर टी ई एक्ट दो हज़ार नौ के अकॉर्डिंग एक शैक्षणिक वर्ष में कक्षा एक से पाँच में कार्य दिवसों की और शिक्षण घंटों की न्यूनतम संख्या दो सौ कार्य दिवस और आठ सौ घंटे होंगे। अगला प्रश्न है, आर टी ई एक्ट दो हज़ार नौ द्वारा गरीब बच्चों के लिए निजी विद्यालयों में कितने प्रतिशत सीटें आरक्षित की गई हैं? पच्चीस प्रतिशत सीटें जो है वह आरक्षित की गई हैं। नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने क्वेश्चन कहता है आर एम एस ए का पूरा नाम है राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान। नई शैक्षिक संरचना फाइव थ्री थ्री फोर में माध्यमिक शिक्षा का जो अंक है वो चार है। आगे बढ़ते हैं। माध्यमिक शिक्षा में सुधार, संवर्धन और विकास हेतु केंद्र सरकार के द्वारा किस आयोग का गठन उन्नीस सौ बावन को किया गया? वह आयोग मुदालियर है। माध्यमिक शिक्षा के सार्वभौमिकरण से संबंधित जो अभियान है वो आर एम एस ए है। आर एम एस ए माध्यमिक शिक्षा की पहुंच बढ़ाने वाला अभियान किस वर्ष लागू हुआ? तो यह दो हज़ार नौ में लागू हुआ था। अगला प्रश्न है, आर एम एस ए संबंधित तथ्य है। तो ये जो है ये माध्यमिक शिक्षा का सार्वभौमिकरण से संबंधित तथ्य है। बालकों के घर से पाँच किलोमीटर की परिधि में एक माध्यमिक विद्यालय, दो हज़ार सत्रह तक माध्यमिक शिक्षा के सार्वभौमिकरण की प्राप्ति का लक्ष्य। तो ये जो है इनसे संबंधित तथ्य हैं। आर एम एस ए का लक्ष्य है माध्यमिक शिक्षा की प्रत्येक बालक पर पहुंच हो, समान समता व समानता की स्थापना हो, माध्यमिक शिक्षा की गुणवत्ता में सुधार हो। ऑप्शन जो डी है वह राइट हो जाएगा। माध्यमिक शिक्षा के सशक्तिकरण से संबंधित कौन सी संस्थाएं काम कर रही हैं? तो इसमें N C R T, N I O S हो गया, एन सी टी, न्यूपा हो गया, S C R T, S I O S हो गया, सभी संस्थाएं काम कर रही हैं। बारहवीं पंचवर्षीय योजना में आर एम एस ए की वित्त व्यवस्था में केंद्र और राज्य सरकार की भागीदारी निर्धारित की गई। तो इसमें फिफ्टी फिफ्टी इनकी भागीदारी निर्धारित की गई। आर एम एस ए द्वारा शिक्षक छात्र अनुपात जो है वो वन थर्टी का है। कितना है? वन थर्टी का है, यानी कि तीस बालकों पर एक शिक्षक।
राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान के द्वारा किए जा रहे कार्य हैं, तो वह ब्रिज कोर्स और वैकल्पिक शिक्षा है, मुक्त विद्यालय जाल बनाना, परीक्षा प्रणाली की पुनर्रचना करना। उपरोक्त सभी ऑप्शंस राइट हो जाएंगे। राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान में बच्चों को लक्षित आयु वर्ग 14 से 18 वर्ष है। आरएमएसए ने माध्यमिक स्तर पर अध्यापन की गुणवत्ता बेहतर बनाने के लिए एनसीईआरटी, न्यूपा आदि के सहयोग से अनेक कदम उठाए हैं। इनमें से हैं तो वह है स्कूल नेतृत्व विकास कार्यक्रम। रमशा यानी कि आरएमएसए का जो अध्यक्ष होता है वह मानव संसाधन विकास मंत्री होता है। मॉडल स्कूल योजना के अंतर्गत केंद्र और राज्य सरकार का वित्तीय स्थान जो है वह 75 रेशियो 25 होता है। मानव संसाधन विकास मंत्रालय की स्थापना 1985 में की गई थी। निम्न में से कौन सा राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान का उद्देश्य नहीं है? तो वह उच्च माध्यमिक स्तर की शिक्षा की पहुंच सन 2017 तक, ये जो है कि राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान का उद्देश्य नहीं है। अगला प्रश्न है, केंद्र प्रायोजित योजना आईसीटी को रमशा में कब मिलाया गया? 2013 में। ई पाठशाला की जो सुविधा है वो शुरू हुई 2015 में। रमशा योजना किसके प्रधानमंत्रित्व काल में लागू हुई? डॉक्टर मनमोहन सिंह के प्रधानमंत्रित्व काल में। अगला प्रश्न, राष्ट्रीय प्रतिभा खोज परीक्षा का आयोजन राष्ट्रीय स्तर पर करवाया जाता है एनसीईआरटी से। राष्ट्रीय माध्यमिक प्रश्न है हमारा, राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान का नारा है, क्या नारा है? पढ़े चलो बढ़े चलो। ठीक है, ये नारा है इसका, यहाँ पे लिखा हुआ है पढ़े चलो बढ़े चलो। शाला दर्पण क्या है? तो ये शाला दर्पण एमएचआरडी के द्वारा स्थापित एक पोर्टल है। 5 जून 2015 को इसकी स्थापना हुई थी। दोनों ऑप्शन यहाँ पे राइट हो जाते हैं। तो इस तरीके से अब हम आगे बढ़ते हैं। ये हमें मिलता है 2023 का Question Bank, sorry question paper. यहाँ तक ये आपका जो इजी नोट्स था वो कवर होता है। अब आगे हम लोग जो पढ़ने जा रहे हैं वह 2023 का क्वेश्चन पेपर है। हालांकि मैं पहले करा चुका हूं, लेकिन एक नज़र और डाल लेते हैं, 5 मिनट लगेगा हमें 100 प्रश्न में फटाफट से, ठीक है। और हाँ, एग्जाम आपका 9 जुलाई से ही है, यह तय हो गया है बिल्कुल डेफिनेटली, समय है नहीं। नोट्स अगर नहीं लिए हैं तो नंबर नोट कर लीजिए 9628182649। फटाफट नोट्स लेकर के एक बार रिवीजन तो आप कर ही लेंगे। अगला प्रश्न आपके सामने है, देखिएगा। क्वेश्चन कहता है, फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि प्राथमिक शिक्षा का उद्देश्य बच्चों को सामंजस्यपूर्ण और सफल विकास की डैश प्रदान करना है, सफल विकास की सुविधा प्रदान करना है। सर्व शिक्षा अभियान का उद्देश्य है सभी के लिए शिक्षा।
सर्व शिक्षा अभियान की संरचना जो है किस स्तर पर होती है? तो ये आ, हमारी एक तो गांव और ब्लॉक तथा समूह और स्कूल, इन दोनों ही स्तरों पर होती है। सर्व शिक्षा अभियान का उद्देश्य प्रारंभिक शिक्षा प्रदान करना है छः से चौदह वर्ष की आयु के सभी बच्चों के लिए। अगला प्रश्न आपके सामने है, प्राथमिक स्तर पर लड़कियों की शिक्षा के लिए राष्ट्रीय कार्यक्रम N P E G E L में एक संशोधन है, तो वह है सर्व शिक्षा अभियान की योजना का। एस एस ए के राष्ट्रीय मिशन में निम्नलिखित में से निकाय शामिल हैं, तो सर्व शिक्षा अभियान के राष्ट्रीय मिशन में तीन निकाय शामिल हैं, जिसमें आपका एक तो शासी परिषद आ जाता है, एक तो कार्यकारी समिति आ जाती है, परियोजना अनुमोदन बोर्ड इसमें आ जाता है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुसार प्राथमिक स्तर पर मूल्यांकन होना चाहिए, तो इसमें एक रचनात्मक मूल्यांकन भी होना चाहिए, नियमित भी होना चाहिए, शिक्षण अधिगम को अनुकूलित करने के लिए भी होना चाहिए। ऑप्शन जो डी है वह राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 का प्रस्ताव है, इसका प्रस्ताव है कि स्कूली पाठ्यक्रम सामग्री में कमी लाई जाए, विद्यालय पाठ्यक्रम में कुछ लचीलापन लाया जाए। ठीक है, ऑप्शन फर्स्ट और सेकंड राइट हैं। प्राथमिक शिक्षा का सार्वभौमिकरण है, तो संवैधानिक प्रावधान भी है, मौलिक अधिकार भी है, इसलिए ऑप्शन जो सी है वह राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न कहता है एनसीईआरटी की जो स्थापना है वो कब हुई थी? आप सभी को पता है एनसीईआरटी की स्थापना 1 सितंबर 1961 को हुई थी। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा तैयार करने के लिए उत्तरदायी जो संस्था है वह एनसीईआरटी है। डाइट की स्थापना किसकी संस्तुति से की गई थी? तो राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 की रिकमेंडेशन से डाइट की स्थापना की गई थी। राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत में जो है कि 10 वर्षों में 10 वर्षों की जो समय सीमा के भीतर भारत में प्रारंभिक शिक्षा के सार्वभौमिकरण की उपलब्धि की परिकल्पना की गई है। एसएसए के शुभारंभ पर केंद्र और राज्य सरकारों के बीच पचहत्तर रेशियो ट्वेंटी फाइव वित्तीय व्यवस्था साझा की गई थी। Option D is the right one. अगला प्रश्न, वह निकाय जो राष्ट्रीय स्तर पर सर्व शिक्षा अभियान के कार्यान्वयन, निगरानी और मूल्यांकन के लिए एक नोडल एजेंसी के रूप में काम करता है वह एनसीईआरटी है। एनसीईआरटी को पहली बार वर्ष उन्नीस सौ तिरासी में राज्य शिक्षा संस्थानों के रूप में स्थापित किया गया था। राज्य स्तर पर स्कूली शिक्षा एवं शिक्षक शिक्षा के शैक्षिक कार्यक्रम की योजना, कार्यान्वयन व मूल्यांकन के लिए जो उत्तरदायी निकाय है वह एससीईआरटी है। एससीईआरटी का मुख्य कार्यक्षेत्र होता है अंग्रेजी, विज्ञान और गणित शिक्षा को बढ़ावा देना। अंग्रेजी, विज्ञान और गणित शिक्षा को बढ़ावा देना। किस पंचवर्षीय योजना के बाद एसएसए के लिए केंद्र और राज्य सरकारों के बीच वित्तीय अवस्था 50-50 को साझा किया जाना चाहिए? तो वह है ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना। डाइट का महत्वपूर्ण काम क्या है? डाइट का महत्वपूर्ण काम है प्रारंभिक शिक्षक प्रशिक्षण। डाइट स्थापित की गई थी। डाइट जो है वो प्रथम स्तरीय स्तर पर स्थापित की गई थी। प्राथमिक शिक्षा के राष्ट्रीय सार्वभौमिकरण में निम्न लक्ष्य पर ध्यान केंद्रित करता है, तो यह पहुंच, प्रतिधारण और प्रगति पर अपना ध्यान केंद्रित करता है। किस आयोग के अनुसार प्राथमिक शिक्षा को बच्चों को जिम्मेदार और उपयोगी नागरिक बनने के लिए तैयार करना चाहिए? तो वह हमारा हंटर कमीशन है। कौन सा है? Hunter commission. आगे बढ़ेंगे, अगला प्रश्न है हमारा, शिक्षा में राज्य और संघ के बीच समन्वय निम्न में से किसके द्वारा लाया जाता है? राज्य और संघ के बीच जो एक सामंजस्य स्थापित किया जाता है वह एमएचआरडी यानी कि मानव संसाधन विकास मंत्रालय के माध्यम से किया जाता है। राष्ट्रीय ज्ञान आयोग का जो गठन है वो 13 जून 2005 को हुआ था। अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद की स्थापना 1945 में एक सलाहकार निकाय के रूप में की गई थी। अगल आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, किस आयोग की सिफारिश पर राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद एक वैधानिक निकाय के रूप में स्थापित हुआ? वह राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 है। किसकी अनुशंसा पर अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद को वैधानिक शक्ति प्रदान की गई थी? तो वह है राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986। विश्वविद्यालय जो संसद के एक अधिनियम के द्वारा स्थापित किए जाते हैं वो कहलाते हैं, वो केंद्रीय विश्वविद्यालय कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? केंद्रीय विश्वविद्यालय। भारत सरकार द्वारा हाल ही में प्राथमिक स्तर पर डैश शिक्षा के लिए अतिरिक्त घटक प्रदान करने के लिए एसएसए की मौजूदा योजना के अतिरिक्त समर्थन के रूप में एनपीईजीएल की शुरुआत की गई। इसकी शुरुआत बालिकाओं की शिक्षा के लिए की गई। एनपीईजीएल का पूरा नाम है प्रारंभिक स्तर पर बालिकाओं की शिक्षा हेतु राष्ट्रीय योजना। एनपीएसटी का पूरा नाम क्या है? एनपीएसटी का पूरा नाम क्या है? देखिए इसका नाम है national professional standards for teacher. निष्ठा योजना किसके द्वारा प्रारंभ की गई थी? जो निष्ठा योजना है ये एमएचआरडी मानव संसाधन विकास मंत्रालय के द्वारा शुरू की गई थी। मानव संसाधन विकास मंत्रालय और राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद ने किसके सहयोग से दीक्षा का शुभारंभ किया? गैर सरकारी संस्थाओं के सहयोग से इन्होंने दीक्षा का शुभारंभ किया था। एचआरडी मंत्रालय द्वारा सार्थक लॉन्च किया गया। सार्थक कब लॉन्च किया गया भाई? जो सार्थक है यह 29 जुलाई 2020 को लॉन्च किया गया। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय परामर्शदाता मिशन एनएमएम के किसके द्वारा लागू किया गया है? एनसीटीई के द्वारा लागू किया गया है।
एन, कौन सी एनसीईआरटी की घटक इकाई नहीं है? तो वो एनसीटी नहीं है। और अगला प्रश्न है हमारा, देखिए बीटेक एड ये कार्यक्रम एनसीटी द्वारा मान्यता प्राप्त नहीं है। नेक्स्ट है एनसीटीई शैक्षिक नियोजकों और प्रशासकों को प्रशिक्षण देने वाली एक स्वायत्त संस्था है। एससीईआरटी जो है ये 5 जनवरी 1979 को अस्तित्व में आया था। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न कहता है नैक प्रत्यायन मूल्यांकन गुणवत्ता सुधारने की दिशा में काम करती है शिक्षा की। नैक का पूरा नाम है नेशनल असेस, इसमें national assessment and accreditation council, ठीक है। एसएसए की प्रगति की निगरानी के लिए 2017 में कौन सा पोर्टल लॉन्च किया गया था? शगुन पोर्टल। प्रारंभिक बचपन की देखभाल और शिक्षा ईसीसीई को स्कूली शिक्षा का डैश माना जाता है, इसे स्कूली शिक्षा का अनुवर्ती माना जाता है। मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नाम शिक्षा मंत्रालय है। क्या है? शिक्षा मंत्रालय है। एनआईओएस का पूर्ण रूप क्या है? एनआईओएस का पूरा नाम national institute of open schooling है। शिक्षा का व्यावसायीकरण तब होता है जब मानविकी को दी जाने वाली प्रधानता डैश है और छात्रों की मांग पर ध्यान बढ़ जाता है, तो ये जो है ये प्रधानता कम हो जाती है। एनईपी 1986 के अंतर्गत सरकार ने दूर दराज इलाकों में नवोदय विद्यालय और प्राथमिक विद्यालय खोले थे। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय शिक्षा आयोग ने बजट को कितने प्रतिशत शिक्षा पर व्यय करने का सुझाव दिया? तो उन्होंने 6% शिक्षा पर व्यय करने का सुझाव दिया था। शिक्षा की गुणवत्ता में तब तक सुधार नहीं किया जा सकता जब तक शिक्षक छात्र अनुपात को प्रबंधकीय अनुपात से कम नहीं किया जाता। ठीक है, ऑप्शन सी यहाँ पे राइट हो जाता है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट प्रश्न है एनईपी 2020 भारत को जो है वैश्विक ज्ञान की महाशक्ति बनाने के लिए तत्पर तैयार है। ग्रामीण विश्वविद्यालय की अवधारणा किस आयोग ने सर्वप्रथम दी थी? तो वह आयोग है विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग। डेलर्स रिपोर्ट में वर्णित चार स्तंभों में निम्नलिखित में से कौन सा शिक्षा का आधार नहीं है? खुश रहना सीखना शिक्षा का अधिकार आधार नहीं है। एनईपी 2020 को भारत सरकार के द्वारा 29 जुलाई 2020 को घोषित किया गया था। राष्ट्रीय शिक्षा नीति के जो मुख्य भाग हैं वो चार हैं। इसका स्ट्रक्चर 5334 है। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग कब अस्तित्व में आया? 28 नवंबर, यह था 28 नवंबर उन्नीस को। अगला प्रश्न है, उच्च शिक्षा में 2035 तक सकल नामांकन अनुपात, सकल नामांकन अनुपात लक्ष्य 50% निर्धारित किया गया है। भारत में शिक्षा स्तर में गिरावट का जो कारक है वो ये है कि अभिभावकों के दृष्टिकोण में परिवर्तन आया है, शिक्षा के लिए बजट में कम प्रावधान है, शिक्षण संस्थाओं में छात्र छात्राओं की बढ़ती संख्या भी है। तो ऑप्शन जो डी है वह राइट हो जाएगा। परीक्षा सुधार का मुख्य लक्षण है विश्वसनीयता बढ़ाना, वैधता बढ़ाना, मूल्यांकन को एक सतत प्रक्रिया बनाना। Option D is the right one in this question. ऐसी क्रियाएं जिनमें वर्तमान शिक्षा प्रणाली में ध्यान नहीं दिया जाता वो हैं, जैसे समस्या निवारण हो गया, सृजनात्मक चिंतन है, तर्क वितर्क है। कुल मिलाकर के ऑप्शन डी राइट हो जाता है। प्रथम पंचवर्षीय योजना में भारत में किस शिक्षा आयोग की स्थापना की गई थी? तो इसमें माध्यमिक शिक्षा आयोग की स्थापना की गई थी। एनसीईआरटी की स्थापना कब हुई? एनसीईआरटी की स्थापना 1961 में हुई थी। आगे बढ़ते हैं तो नेक्स्ट प्रश्न आपको मिलता है जो कहता है कि प्राथमिक शिक्षा का को पोषण संबंधी सहायता का राष्ट्रीय कार्यक्रम N P N S P E का लोकप्रिय जो नाम है वह मिड डे मील है। किस स्तर की शिक्षा का उद्देश्य बालकों में अच्छी आदतों और शिष्टाचार को समझने में मदद करना है? वह है पूर्व प्राथमिक। डीपीईपी कार्यक्रम की शुरुआत उन्नीस सौ चौरानवे में हुई थी। माध्यमिक शिक्षा आयोग द्वारा निर्धारित शिक्षा के जो उद्देश्य हैं वो हैं जैसे नेतृत्व क्षमता का विकास, व्यावसायिक दक्षता का विकास, लोकतांत्रिक नागरिकता का विकास। उपरोक्त सभी ऑप्शंस राइट हो जाते हैं। आगे बढ़ेंगे। मध्यकाल में शिक्षा को किन दो स्तरों में विभाजित किया गया था? मध्यकाल में शिक्षा को प्राथमिक और उच्च, ये दो स्तर हैं जिनमें विभाजित किया गया था। एमफिल कोर्स बंद कर दिया जाना चाहिए एनईपी 2020 के द्वारा। बनारस हिंदू विद्यालय बीएचयू जो है यह केंद्रीय विश्वविद्यालय है। जब आप एक बालक को शिक्षित करते हैं तो एक व्यक्ति को शिक्षित करते हैं, किंतु यदि एक बालिका को शिक्षित करते हैं तब आप एक परिवार को शिक्षित करते हैं। यह कथन जो है वो पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा दिया गया है। भारत सरकार ने शिक्षा कार्यक्रम के प्रसारण हेतु इसमें निष्ठा और दीक्षा पोर्टल लॉन्च किया है। दोनों मूल्यांकन प्रणाली के संपूर्ण सुधार के लिए नए राष्ट्रीय मूल्यांकन केंद्र की स्थापना की गई है, तो वह है परख। शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 भारतीय संविधान के किस संशोधन के तहत सामने आया? यह छियासीवां संविधान संशोधन के तहत सामने आया। कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय योजना की शुरुआत जुलाई 2004 में हुई। भारत में शिक्षक शिक्षा का नियामक जो निकाय है वो एनसीटीई है। कौन, कौन सा है? एनसीटीई।
चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने है, डैट की स्थापना की अनुशंसा किस पर आधारित है? राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 पर आधारित है। एनसीईआरटी द्वारा प्रकाशित जो पत्रिका है वह इसमें आपका इंडियन एजुकेशन रिव्यू है, प्राथमिक शिक्षक है, स्कूल साइंस है, ये सभी हैं। ऑप्शन डी। देश के विश्वविद्यालयों में कृषि विश्वविद्यालयों का जो परसेंट है वो 18 है। लाइट बट टाइट ये नियामक संरचना बनाई गई है एनईपी 2020 के द्वारा। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में कहा गया है प्रत्येक शिक्षक 50 घंटे का सीपीडी प्रत्येक वर्ष करना उसको अनिवार्य है। डिस्टेंस एजुकेशन काउंसिल की जो स्थापना हुई है वह उन्नीस सौ इक्यानवे में हुई है। अगला प्रश्न है, डीईबी का पूरा नाम है डिस्टेंस एजुकेशन ब्यूरो। दूरस्थ शिक्षा की चुनौतियों का सामना करने हेतु किया जा सकता है। नियोजक। स्किल इंडिया मिशन का लक्ष्य 300 मिलियन युवाओं तक पहुंचाना था 2022 तक। माध्यमिक एवं उच्च शिक्षा में एसयूपीडब्ल्यू को सामाजिक विकास के लिए एक अलग विषय के रूप में प्रस्तावित किया गया। भारत में कितने रीजनल इंस्टीट्यूट ऑफ एजुकेशन हैं? 5। अगला प्रश्न है N I E C I E T, N I E, हाँ इसमें है ई आर आई सी तथा आर आई ई एस, ये जो घटक हैं वो एन सी आर टी के घटक हैं। वर्तमान में यू जी सी के जो चेयरमैन अध्यक्ष हैं professor M Jagdish Kumar. Operation black board कब शुरू हुआ? उन्नीस सौ सत्तासी में। पढ़े भारत बढ़े भारत का उद्देश्य है पढ़ने और लिखने की कुशलता के साथ गणितीय कुशलता भी बच्चों के अंदर होनी चाहिए। बिल्कुल आवाज़ बंद हो जाती है लास्ट में। अगला प्रश्न आपके सामने, कितने दिनों के बैगलेस डेज की बात एनईपी 2020 में 6 से 8 कक्षा के लिए की गई है? तो 10 दिन के लिए। एनईपी 2020 की मसौदा समिति के अध्यक्ष डॉक्टर के कस्तूरी रंगन थे। राष्ट्रीय साक्षरता मिशन किस वर्ष प्रारंभ हुआ? यह 1988 में। प्यारे दोस्तों, तो यहाँ से बस 5 प्रश्न और बचते हैं, ठीक है। क्लास कैसी रही कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और ये जो हमारी मेहनत है इसको थोड़ा सा अप्रिशिएट कीजिए तो हमें और अच्छा लगेगा और आपके लिए मेहनत करेंगे, ठीक है। अ, Indira Gandhi national open university की स्थापना 1985 में हुई थी। एनईपी 2020 को लागू करने वाला भारत का जो प्रथम राज्य है वह कर्नाटक है। अगला प्रश्न, लर्निंग the treasure within किस रिपोर्ट को कहा जाता है? डेलर्स रिपोर्ट को। आरएमएसए का पूरा नाम क्या है? राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा आयोग। एनटीए की स्थापना जो है 2017 में हुई थी। उच्च शिक्षा में वर्तमान सकल नामांकन अनुपात 26.3% है। इस तरीके से हमने इस पूरे Question Bank को आज पढ़ लिया प्यारे दोस्तों। दो पेपर कंप्लीट हो गए। पेपर जो फर्स्ट है वो 2 घंटा 42 मिनट की क्लास है और ये भी 2 घंटा प्लस की क्लास हो गई, ठीक है। तो अब इसके बाद PAPER 3 और 4 को हम लोग डिस्कस करेंगे।
और अगर अभी तक नोट्स नहीं लिए हैं तो ये नंबर है 9628182649, इस पर WhatsApp मैसेज करके नोट्स की इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। हमारी इस मेहनत को थोड़ा सा अप्रिशिएट कीजिए, वीडियो को लाइक और कमेंट कीजिए। Thank you so much.